हाँ जी, good evening. Capital budgeting, capital budgeting का रिवीजन चल रहा था, पार्ट नंबर वन, जिसमें हमने बेसिक्स किया और बेसिक्स में स्पेशली कुछ किया नहीं था, कुछ क्वेश्चंस किए थे और समझा था कि पे बैक पीरियड क्या होता है, एआरआर क्या होता है। पे बैक पीरियड था, एआरआर था, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड था, सबसे इंपॉर्टेंट था एनपीवी, पीआई और आईआरआर, और उससे रिलेटेड हमने क्वेश्चंस भी किए। अब पार्ट नंबर टू कोशिश ये रहेगी कि मैं पूरा कैपिटल बजटिंग ख़त्म कर दूं, कोशिश ये रहेगी, पर क्योंकि यार कैपिटल बजटिंग छोटा सा नहीं है तो हो सकता है कि आधा ही घंटे का और लेक्चर बचे जो कि मैं कल अपलोड करूंगा। हो सकता, हो सकता है, क्योंकि टोटल अगर मैं देखूं तो नंबर ऑफ पेजेस 89 पेजेस है, ठीक है। लगभग ख़त्म करने की कोशिश करूंगा, मेरी बात समझना, थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा था, थोड़ा सा हेल्थ से रिलेटेड इश्यू था, पर ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है। अगला वीडियो तो पक्का अगले ही दिन आ जाएगा, ठीक है, उसका दिक्कत नहीं। हम लोग स्टार्ट करें तो बात है अब रिप्लेसमेंट। रिप्लेसमेंट डिसीजन क्या होता है सर? रिप्लेसमेंट डिसीजन क्या होता है, हमें एग्जांपल से नोट्स है तो एक बार रिप्लेसमेंट डिसीजन समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है। हाँ जी, आ, ये लिखा हुआ है आपके सामने, आपको दिख रहा है, आप सुनना ध्यान से, मैं क्या समझाऊंगा। आपके कॉपी में ऑलरेडी लिखा हुआ है, जरा सुनोगे ध्यान से। रिप्लेसमेंट डिसीजन क्या होता है ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं रेगुलर क्लास में, पर मान लो आपने एक मशीन खरीदा था एक लाख की, और जब आपने खरीदा था उस समय लाइफ थी दस साल और टैक्स का रेट था तीस परसेंट, ठीक। और करीब करीब चार साल हुए, चार साल, और चार साल बाद आपको ये लगा यार कि यार अभी भी कितना लाइफ बाकी, अभी भी सर छह साल लाइफ बाकी है, अभी भी मशीन चल सकती है छह साल, ऐसा नहीं है कि मशीन खराब हो चुकी, मशीन चल सकती है छह साल। लेकिन आ, हमको ये लग रहा है कि यार न्यू टेक्नोलॉजी की मशीन, न्यू टेक्नोलॉजी वाली मशीन अवेलेबल है मार्केट में, उससे फायदा क्या होगा? न्यू मशीन खरीदने से हो सकता है कि हमारे जो खर्चे हैं, रनिंग कॉस्ट है, क्योंकि न्यू मशीन है तो एफिशिएंसी ज़्यादा होगी, तो रनिंग कॉस्ट कुछ बच जाएगा, और हो सकता है प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो सेल्स। तो इसलिए हमारा मन कर रहा न्यू, ऐसा नहीं है कि ओल्ड मशीन चला नहीं सकते, चला सकते हैं, पर एक ये भी सोच रहा है कि क्यों ना आज ओल्ड मशीन को बेचकर न्यू मशीन खरीद ली जाए, ये भी तो।
तो ओल्ड मशीन क्योंकि कितने साल चल, चल चुकी है? चार साल। तो आज उसकी बुक वैल्यू कितनी है? साठ हजार। ठीक ठीक है, ओके सर। और सुनो, अगर हम इसको ओल्ड मशीन को, सुनना ध्यान से, अच्छा कॉन्सेप्ट है, इस एग्जाम्पल से ही कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, फिर तो क्वेश्चन बनाना ही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ओल्ड मशीन की आज सुनो, आज ये नहीं है, आज ये है, बुक वैल्यू कितनी है? साठ हजार। उसको अगर हम आज बेचते हैं तो कितने की बिकेगी? पांच हजार रुपए की। आज, आज नहीं, अगर हम उसको छह साल चलाते और छह साल बाद अगर बेचेगी तो कितने की बिकेगी? पांच हजार की। अगर हम ओल्ड मशीन को ही चलाते तो। ठीक है, तो सर आज बेच सकते हैं कि बेच सकते हैं, और आज कितने रुपए में बिकेगी ओल्ड मशीन? सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, मैंने आपको इंफॉर्मेशन दिया। और आज बेचेगी तो क्यों बेचेगी, उसकी वजह क्योंकि न्यू मशीन अवेलेबल है मार्केट में। कितने रुपए की आ रही है? एक लाख बीस हजार। ओल्ड मशीन की लाइफ कितनी है? छह साल, ये भी छह साल चल सकती है। ठीक है सर। और अगर हम न्यू मशीन खरीद लेते हैं तो न्यू मशीन कितने की बिकेगी छह साल बाद? बीस हजार रुपए की। और ओल्ड मशीन से हर साल का कैश फ्लो कितना आएगा? सॉरी, न्यू मशीन से थर्टी फाइव थाउजेंड। तो सर ओल्ड मशीन से कितना आता था? ओल्ड मशीन से कितना आता था? यहाँ सी एफ ए टी नहीं लिखा है पर मैं लिखवा देता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा है। ओल्ड मशीन से एक सेकंड रुकोगे बेटे, हाँ, ओल्ड मशीन से सी एफ ए टी बीस हजार, ठीक है, लिखवा दिया। क्वेश्चन अब सुनना ध्यान से, मैं क्या बोल रहा हूँ। क्वेश्चन ये आएगा कि हमको न्यू मशीन में आज कितना रुपए लगाना है? एक लाख बीस हजार। ठीक है, तो इससे आज पैसा लगाना है एक लाख बीस हजार, पर ओल्ड मशीन बिक भी तो जाएगी कितने में? सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में। तो उस हिसाब से सर हमको एक्स्ट्रा कितना पैसा लग रहा है? एक लाख बीस हजार माइनस सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, उस हिसाब से हमको एक्स्ट्रा लग रहा है फिफ्टी फोर थाउजेंड एक्स्ट्रा पैसा लग रहा है आज। हालांकि मैंने कैपिटल गेन टैक्स वगैरह अभी कुछ कंसिडर नहीं किया, पर जो एक्स्ट्रा पैसा लग रहा है उसको बोला जाता है इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो। पैसा लाज, इंक्रीमेंटल का मतलब समझते हो ना, एक्स्ट्रा। ठीक है सर। और सुनो, अब ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो सर न्यू मशीन खरीदने का फायदा क्या है ये तो बताइए। बेटे सुनो ना, न्यू मशीन फायदे का, जब ओल्ड मशीन चला रहे थे तो हर साल कितना आ रहा था? 20,000। जब न्यू मशीन चलाओगे तो हर साल कितना आएगा? 35,000। तो बताइए साहब कि अगर मैं न्यू मशीन खरीदता हूं तो एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा दिख रहा है, एक्स्ट्रा कितना मिलेगा हर साल का? 15,000 रुपए एक्स्ट्रा मिलेगा। इसको बोला जाता है incremental C F A T. Extra लग रहा है 54, एक ही बार लग रहा है एक्स्ट्रा, पर एक्स्ट्रा आ रहा है हर साल, कितना एक्स्ट्रा आ रहा है? 15,000। इसको क्या बोला जाता है? Incremental C F A T. ठीक है सर, साथ में और सुनो, साथ में और क्या फायदा है? अगर मैं ओल्ड मशीन ही चलाता 5 साल तो मुझे 5,000 रुपए मिलता सेल्वेज के रूप में। मशीन को बेचता तो ओल्ड मशीन कौन सा महंगे में बिक जाती, 5,000 में बिकती। पर अगर मैं न्यू मशीन खरीद लेता हूं और उसको 6 साल चलाता हूं, 6 साल है एक्चुअल में, तो न्यू मशीन कितने की बिकती? 20,000। ये भी तो एक्स्ट्रा है, और कितना एक्स्ट्रा है? 15,000। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है इंक्रीमेंटल सेल्वेज वैल्यू या तो इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू। ठीक है, मुद्दे की बात यह है हमें एनपीवी निकालना और एक ही फॉर्मेट से काम करेंगे और उसी फॉर्मेट से काम हो जाएगा, जरूरत नहीं। ठीक है सर, तो हमें क्या करना पड़ेगा? हमें यह देखना पड़ेगा कि एक्स्ट्रा कितना लग रहा है। सर एक्स्ट्रा लग रहा है 54,000। ठीक है, हमें यह देखना पड़ेगा कि एक्स्ट्रा कितना आ रहा है। एक्स्ट्रा आ रहा है, हर साल आ रहा है, कितना? 15,000। कितने साल तक? 6 साल तक। और एक्स्ट्रा टर्मिनल वैल्यू बस। और अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट करेंगे, एनपीवी नेगेटिव है तो रिजेक्ट कर देंगे। This is replacement decision. और ये थियोरी लिखवा रखा हूं, ये थियोरी आपके काम नहीं आए। ठीक है सर, अब इसी क्वेश्चन को किस तरह से प्रेजेंट किया जाए, इस एग्जाम्पल को, वो मैं आपको बता दे रहा हूं। प्रेजेंटेशन ऐसा रहेगा, दिख रहा है आपको? हाँ जी, अब दिख रहा हो, समझे? आपको क्या निकालना है सर? हमको निकालना है NPV. NPV, calculation of NPV. Table वही रहेगा, year, present value factor, amount और प्रेजेंट। सबसे पहले लिखा जाएगा incremental cash outflow. Incremental cash outflow मतलब एक्स्ट्रा कितना जा रहा है। तो सर हम न्यू मशीन खरीदेंगे, यस। न्यू मशीन कितने की आ रही है? आज खरीदना है, आज एक रुपए एक लाख बीस हजार की न्यू मशीन आएगी, एक लाख बीस हजार लिख ली।
पर ओल्ड मशीन को आज रखकर करोगे क्या? तो ओल्ड मशीन को बेचेंगे। तो ठीक है ना सर, माइनस कर दीजिए, कितने का बेचेंगे, क्या लिखा हुआ था सर? लिखा हुआ था कितने का बेचेंगे, कहीं ना कहीं लिखा था, मार्केट वैल्यू दिख रहा था sixty six thousand, market value दिख रहा था सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, छियासठ हजार रुपए में बेचेंगे। हाँ जी, लेकिन सुनो ना यार, बुक वैल्यू कितनी है? साठ हजार, तो कैपिटल गेन भी तो है, तो इनकम टैक्स वाला कैपिटल गेन भी तो ले जाएगा। It means अगर हम आज ओल्ड मशीन को बेचते हैं तो जितने की बिकेगी ठीक है, पर टैक्स भी तो लगेगा, तो टैक्स कटने, टैक्स काटने के बाद नेट कितना मिलेगा, तो वो यहाँ निकाला गया। एक वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा हमको, अच्छे से देखोगे, ये बनाया वर्किंग नोट, छियासठ हजार sales consideration minus book value कितना किया सिक्सटी थाउजेंड, तो बचा कितना सर? कैपिटल गेन है छह हजार और टैक्स उस पर थर्टी परसेंट है पंद्रह सौ, तो सर बेचने से सिक्सटी सिक्स थाउजेंड आएगा, लेकिन इनकम टैक्स वाला हमसे कितना ले जाएगा? फिफ्टीन हंड्रेड ले जा लेगा। तो हमारे पास नेट कितना बचा ओल्ड मशीन का? सिक्सटी फोर टू हंड्रेड। याद रखना, अगर कैपिटल गेन है तो कैपिटल गेन टैक्स आपको कंसीडर करना पड़ेगा। ठीक है जी, आ जाओ। इसलिए यहाँ one sixty four two hundred ये लिया, तो नेट इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो आ गया फिफ्टी फाइव एट हंड्रेड। कोई समस्या? अब क्या करना पड़ेगा सर? अब लेना पड़ेगा incremental cash inflows. Incremental cash inflow में सबसे पहले लेना incremental C F A T. Incremental C F A T क्या हुआ sir? C F A T of new machine है पैंतीस हजार, थर्टी फाइव थाउजेंड, और C F A T of old machine है ट्वेंटी थाउजेंड। तो हर साल सर एक्स्ट्रा कमाएंगे, कितना कमाएंगे? फिफ्टीन थाउजेंड। कितने साल तक? छह साल तक। उसका फैक्टर ले लिया, जो भी रेट होगा उसके हिसाब से फोर पॉइंट थ्री फाइव फाइव, तो ये आ गया मेरा सिक्स फाइव थ्री टू फाइव। साथ में और एक फायदा है, इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू। बताओ ओल्ड मशीन कितने की बिकती? पांच हजार, अगर हम छह साल चलाते तो। और न्यू मशीन कितने की बिकेगी? बीस हजार। तो एक्स्ट्रा कितना मिलेगा? फिफ्टीन थाउजेंड। और ये कौन सी ईयर में मिलेगा? सिक्स्थ ईयर में फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। तो इसमें से ये माइनस कर दिया तो भी एनपीवी पॉजिटिव है, और पॉजिटिव है तो हमें मशीन रिप्लेस कर देना चाहिए। That's it, बस यही है रिप्लेस।
और जमाने भर के क्वेश्चन आए और आपको विश्वास नहीं होगा कि यार क्वेश्चन रिप्लेसमेंट के आपको कुछ अजीब ही टाइप से आए। हालांकि मैं फिर से बोल रहा हूँ, रिप्लेसमेंट कितना इंपॉर्टेंट है वो मायने नहीं रखता, लेकिन रिप्लेसमेंट के बाद जब आप आगे चलोगे, फिर से सुनोगे, CMA Final में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो रिप्लेसमेंट या बेसिक्स से कम है, डिसीजन ट्री, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट वहां से ज्यादा है। तो बच्चे क्या करते हैं, सुनो आपके साथ समस्या क्या है, क्योंकि शुरू में टफ वाली चीज पढ़ाई जा रही है, रिप्लेसमेंट वगैरह थोड़ा सा टफ है, बाकी आगे इजी है, तो इस चक्कर में आप लोग बात का देखते नहीं, यहीं खत्म कर देते, बोले हो गया कैपिटल बजटिंग, भाई झेल कर नहीं हो रहा हमसे। यार झेलना पड़ेगा, आगे जाओगे तो आगे इजी वाला पार्ट है, रिप्लेसमेंट टेक्निकली मुश्किल माना जाता है। ठीक है जी, क्वेश्चन बनाए हमारे इंस्टीट्यूट के, हम क्वेश्चन बनाए। ये लिया पहला क्वेश्चन, पढ़ते हैं। लिखा है Modern Enterprise Limited wants to replace, कब आया था ये सर? जून 2015 में आया था। रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन रीड करने में, समझने में टाइम लगता है, तो आपको आराम से ही पढ़ना पड़ेगा। तो लिखा Modern Enterprises Limited wants to replace its old machine with a new automatic machine, और दो मशीन है, वन ए एम एम वन और A M M two. Replace करना चाहते ओल्ड वाली मशीन तो न्यू खरीदना, तो न्यू भी बोले एक नहीं है, न्यू खरीदना तो दो दो मशीन अवेलेबल है। ठीक है भाई, और दोनों की कीमत कितनी है? 8 लाख। ये भी 8 लाख की है और ये भी 8 लाख। ठीक है, मतलब सर ये 8 लाख जाएगा आज, जाएगा तो मैंने माइनस का साइन लगा दिया। Salvage value of old machine, जब न्यू खरीदना ही है तो ओल्ड मशीन को बेचना ही पड़ेगा। Salvage value of old machine is 1,60,000। Sir salvage का मतलब क्या होगा? ओल्ड मशीन को कुछ समय चलाने के बाद 1 लाख, ऐसा कुछ नहीं बताया ओल्ड मशीन चलाएंगे कि नहीं चलाएंगे ये भी नहीं बताया। It means salvage value of old machine, मतलब ओल्ड मशीन को आज बेचोगे तो 1,60,000 मिलेगा। बात समझने की कोशिश करना, जो पिछला एग्जाम्पल करवाया और ये जो क्वेश्चन कर रहा हूं, इन दोनों में अंतर है। इसमें ओल्ड मशीन आगे चलेगी या नहीं चलेगी ये नहीं बताया है। इट मींस ओल्ड मशीन को अभी बेच देते हैं, और अभी बेच देते हैं तो हमको कितना मिलेगा? 1,60,000। चाहे आप मशीन 1 खरीदिए चाहे मशीन 2 खरीदिए, हमें कितना मिलेगा? हमें मिलेगा 1,60,000।
ठीक है, हाँ बोलो, आज ही मिल जाएगा। अब आगे क्या बोल रहा है, the utilities of the existing machine can be used. तो बोले जो ओल्ड मशीन है, एग्जिस्टिंग मशीन है, उसकी कुछ यूटिलिटीज है, जैसे ऑयल हो गया या नट्स, ये जो कुछ भी हो, ये मशीन तो बेचोगे वो तो, पर इसके लिए कुछ यूटिलिटीज यूज करते थे इस मशीन के लिए, ठीक है। तो बोले अगर यूटिलिटीज की बात कर रहे हैं, हम्म, तो बोले जो पार्ट्स है, जो ऑयल्स है, उसमें जो भी यूज होता है, ग्रीस वगैरह, बोले उसका, उसकी utilities, the utilities of the existing machine can be used. अगर आप मशीन वन खरीदते हो, अगर वन खरीदते हो तो आप ये वाली जो यूटिलिटीज है ना उसको यूज कर सकते हो, ठीक है भाई, मतलब पैसा नहीं लगेगा। Yes, if the company purchase one पर additional cost of utilities to be purchase in that case one lakh sixty thousand. मेरी बात समझने की कोशिश करना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। वो बोल रहा है कि अगर आप इस मशीन को यूज करते हो तो इसकी यूटिलिटीज यूज कीजिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं कि और यूटिलिटीज नहीं लगेगी, लगेगी, और एक्स्ट्रा कितने के लगेगी, बोले एक लाख साठ हजार की, मतलब हमारे जेब से आज एक लाख साठ हजार और जाएगा। किसका? यूटिलिटीज का। और सर इसका यूज जो कर रहा है उसका भी पैसा, उसका पैसे की जरूरत नहीं है, उसमें पैसा थोड़ी नहीं लग रहा, वो तो हमारे पास पड़ा हुआ है, ठीक है। आगे, if the company purchase machine two, इसकी बात हो रही है, अगर टू खरीदते हैं तो all the existing utilities we have to be replace with the new. बोले ये यूटिलिटीज हमारे काम नहीं आएगी, आपको न्यू यूटिलिटीज खरीदना पड़ेगा, उस पे पैसा लगेगा तीन लाख बीस। ठीक है जी, ठीक है सर। तो सर इस यूटिलिटीज का करेंगे क्या, बताएगा? बोले इसको हम बेच देंगे और कितने में बेच देंगे, थर्टी। That's it. यही लाइन इंपॉर्टेंट है, बाकी सब इजी है। तो अगर हम वन खरीदते हैं तो इतना पैसा, अगर हम टू खरीदते हैं तो इतना पैसा जाएगा। तो सर आएगा कितना, आएगा कितना? तो उसने बता दिया earning after tax. Earning after tax मतलब C F A T, cash flow after tax. बोले वन खरीदते तो ये पैसा आएगा, टू खरीदते तो ये पैसा आएगा, और लास्ट में सेल्वेज भी आएगा। मतलब अगर हम इसको खरीदते हैं वन को तो बेचने पे अस्सी हजार आएगा फिफ्थ ईयर में, अगर टू को खरीदते तो बेचने से नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। और डिस्काउंटिंग रेट है पंद्रह परसेंट और पंद्रह परसेंट का फैक्टर दिया हुआ है, मल्टीप्लाई कर देंगे।
और सर तो हम तो इंक्रीमेंटल निकालते थे ना कि ओल्ड मशीन का सीएफ, ओल्ड मशीन का सी एफ एटी है ही नहीं है। ओल्ड मशीन चलेगी या नहीं चलेगी वो नहीं बताया, मतलब नहीं चलेगी, ठीक। तो हमको क्या निकालना, एनपीवी निकालना, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड निकालना और पीआई निकालना। एनपीवी अगर निकाल, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड तो वैसे निकल जाएगा और पीआई भी निकल जाएगा। सिर्फ क्वेश्चन समझने का इश्यू है। देखिए कैसे किया है, दिख रहा है आपको, मशीन वन मशीन टू, कितना लग रहा है, आठ लाख, आठ लाख, एक लाख साठ हजार और तीन लाख बीस हजार किसका, यूटिलिटीज का, और एक लाख साठ हजार किसको बेचने से आया, ओल्ड मशीन को बेचने से, और थर्टी टू थाउजेंड इधर क्यों आया सर, हमारे पास जो यूटिलिटीज था ना ओल्ड वाला उसको भी बेचने से, ठीक है। ये पैसा क्या हो रहा है सर, ये पैसा जा रहा है और ये आ रहा है, साथ में हर साल ये तो पैसा आएगा ही सी एफ ए टी का, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे और पांचवें साल ये भी आएगा तो आंसर आएगा ये आ गया। एनपीवी निकाल लेंगे। डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड इन्होंने अलग तरीके से कर रखा, फेक पे बैक पीरियड निकाल के। आपको मैंने जैसे करवाया था डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड वैसे कर लीजिए, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो डिस्काउंटिंग पे बैक और पीआई तो निकल ही जाएगा, that's it. जो है जो बेसिक है वही है, रिप्लेसमेंट में कुछ स्पेशल नहीं है। बस होता क्या है कि क्वेश्चन जो है वो टेक्निकल है, क्वेश्चन समझने में दिक्कत हो जाती है। बस एक बार क्वेश्चन समझ में आ गया तो बात खत्म। तो क्वेश्चन नहीं डिस्कस करना, कॉन्सेप्ट तो हो गया, अगर मैं कहूँ कॉन्सेप्ट हो चुका है, बस मुझे क्या डिस्कशन करना, क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए हुए वही डिस्कशन करने जा रहा हूँ। वाओ, क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाइए, पढ़े एक बार क्वेश्चन नंबर एट एक बार पढ़ूं, पढ़ते हैं। याद रखना कि ऐसे ही क्वेश्चन आने हैं। आठ नंबर कब आया था, दिसंबर दो हज़ार अठारह। और ऐसे क्वेश्चन को करने का एक ही तरीका है, क्वेश्चन की समरी बनाई जाए। बड़े क्वेश्चन को करने का और कोई तरीका नहीं है सर। क्वेश्चन की समरी बनाया जाए और एक बार समरी बना लिया तो फिर तो हमसे बन जाएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन बनाने में टाइम नहीं लगने वाला, क्वेश्चन रीड करने में टाइम लगने। पढ़ते हैं।
लिखा हुआ सप्तऋषि लिमिटेड है जस्ट जस्ट इंस्टॉल्ड, अभी अभी इंस्टॉल किया है। मशीन का नाम क्या है? मशीन एम। लगाना है या लगा चुके? अभी अभी लगा चुके, इंस्टॉल कर चुके हैं। और इंस्टॉल करने के बाद ऐसा लग रहा गलती हो गई यार, फिर क्या करें? और कितने में लगाया था मशीन? सर कॉस्ट कितना? सर वो लगाया था दो लाख दस हजार। लाइफ कितनी थी सर? इसकी लाइफ थी पाँच साल, रेसिडुअल वैल्यू था नहीं। Annual volume of production is एक लाख पचास हजार यूनिट। कितना यूनिट्स बना रहे थे सर? एक लाख पचास हजार। Which can be sold है, ये सोल्ड लिखा सोल्ड है, which can be sold at rupees six per unit in the first two year and seven eight nine in the third fourth fifth year. क्या कहना चाहिए? हाँ जी, सुनोगे ध्यान से, ध्यान से समझना मेरी बात कि अब इंपॉर्टेंट है। ये है जीरो, ये है फर्स्ट ईयर, ये है सेकेंड ईयर। टोटल कितने साल का प्रोजेक्ट है? पाँच। सर ये है थर्ड ईयर, ये है फोर्थ ईयर और ये है फिफ्थ। ठीक है, जो बोले जो बेचा जाएगा वो सेलिंग प्राइस दे रखा है कितना कितना रुपए। सर पहले साल जो है छः रुपए रहेगा सेलिंग प्राइस, दूसरे साल भी छः रुपए रहेगा, फिर सात रुपए रहेगा, फिर आठ रुपए रहेगा, फिर नौ रुपए रहेगा। तो सेल्स निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। ये जीरो पीरियड है, ये फर्स्ट ईयर है, तो फर्स्ट ईयर में छह रुपए, सेकंड ईयर में फिर सात रुपए, आठ रुपए, नौ रुपए सेलिंग प्राइस बताया है। ठीक है, सेल्स निकाल लेंगे उसके हिसाब से। इसके अलावा क्या बोल रहा है, the first year operating cost are estimated rupees two lakh. पहले साल का ऑपरेटिंग कॉस्ट दिया है दो लाख रुपए एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन। ठीक है, और fix cost estimated rupees three per unit for the same level of production. कहना क्या चाहता है? बोले ऑपरेटिंग कॉस्ट दो लाख वो तो लगेगा, और साथ में फिक्स कॉस्ट है, तो ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब वेरिएबल कॉस्ट लिया होगा उसने। तो बोले पहले साल, ये तो क्या किस चीज की बात हो रही है, हो गई सेल्स की। वो बोल रहा पहले साल जो कॉस्ट है, ध्यान से समझना, कॉस्ट ऑपरेटिंग दो लाख तो है ही है, प्लस कितना है, बोले प्रोडक्शन है एक लाख पचास हजार इंटू थ्री, मतलब एक लाख पचास हजार इंटू थ्री, चार लाख पचास हजार। तो पहले साल जो operating cost, operating plus fix cost है वो है छह लाख पचास। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। साढ़े छह लाख रुपए कॉस्ट है, ठीक है। कौन सी कॉस्ट? वेरिएबल और फिक्स दोनों मिला के। The second year cost will be the same in the first year. बोले सेकेंड ईयर का जो है ना यहाँ कॉस्ट, यहाँ भी छह लाख पचास हजार ही रहे, ठीक है, यहाँ भी साढ़े छह लाख रुपए। और इसके बाद ये जो कॉस्ट है operating and fixed will increase over the first year cost. Over the जो फर्स्ट ईयर का कॉस्ट रहेगा जो साढ़े छह लाख रुपए रहेगा उससे यहाँ दस परसेंट बढ़ेगा, उसके बाद यहाँ बीस परसेंट बढ़ेगा और उसके बाद ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ेगा। इसकी बात हो रही है ऑपरेटिंग कॉस्ट। साढ़े छह लाख रुपए रहेगा फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में भी सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड रहेगा, थर्ड ईयर में सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड से दस परसेंट बढ़ा देना, फिर फोर्थ ईयर में सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड से, इंपॉर्टेंट है मैं जो बोल रहा हूं, सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड से ट्वेंटी परसेंट बढ़ा देना, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। आगे चले, बड़ा क्वेश्चन है, मैंने कहा ना लिखते हुए ही काम करना पड़ेगा। तो ये किसकी बात हो रही थी सारी की सारी? सर ये बात हो रही थी मशीन एम। अब आगे लिखा सप्तऋषि लिमिटेड हैज जस्ट कम, ये क्या मशीन ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं? यस। अब सप्तऋषि को क्या लग रहा है कि यार एक नया मॉडल आया यार, अनदर मॉडल, जिसका नाम क्या है? Machine N. बोले मशीन एन आ गया, ठीक है भाई। बोले वो ये मिसप्रिंट है, same output at the same fix cost and operating का cost and in the first year of machine M, there will be no change over the first year cost in the next four year also. और कैपिटल कॉस्ट कितना है? दो लाख पचास। सर कहना क्या चाहता है ये बता दो। वो बोल रहा है कि एक नई मशीन है और मशीन का नाम है मशीन एन, और उस मशीन को खरीदने में आपका दो लाख पचास हजार रुपए खर्च हो जाए, ठीक है। तो उससे फायदा क्या है? बोले फायदा ये है सर कि ये जो पहले साल छह लाख पचास हजार रुपया लग रहा है आपका ऑपरेटिंग एंड फिक्स कॉस्ट, दिख रहा है छह लाख पचास हजार। बोले अगर आप मशीन एम से ही काम करते तो सेकेंड ईयर में भी छह लाख पचास हजार है, थर्ड ईयर में दस परसेंट से बढ़ रहा है, फोर्थ ईयर में पहले साल से फिर जो होगा उसका बीस परसेंट से बढ़ा। तो बोले अगर आप मशीन एन खरीदते हो भैया तो ये बढ़ने का टेंशन आपका खत्म हो गया, हर साल छह लाख पचास हजार ही लगेगा, ये फायदा है।
यार, पर क्या करें, मशीन एम तो लगा चुके, बोले बेच दीजिए, बेच दो ना यार, दिक्कत क्या, अभी लगाया तो बोले ठीक है ना, बेचकर देखो तो, बेचकर मत देखो, सोचकर तो देखो, दिक्कत क्या होगी। ठीक है, बाकी और कहानी क्या लिखी सर, कितने की आएगी, दो लाख पचास, एंड द एस्टिमेटेड लाइफ इसकी भी पांच साल ही है, नील रेसिडुअल वैल्यू है। Company has an offer for sale of machine M, बोले मशीन एम को बेच देंगे, कितने में बेचेंगे, ये वाली मशीन एम एक लाख दस हजार की बिकी, बताओ अभी अभी कितने में लगाया था, दो दस, गलती हुई, बोले अब वो एक दस में बिकेगा, ठीक है, but the cost of dismantling and removal will be forty thousand, कोई मतलब अगर आप इस मशीन को एक लाख दस हजार में भी बेचोगे तो सुनो, पूरा एक लाख दस हजार आपके जेब में नहीं जा रहा है, चालीस हजार तो उसको हटाने का खर्चा आ जाएगा, तो टोटल मिलाकर मशीन I am आपकी सिर्फ साठ हजार रुपए की बिकेगी, साठ हजार नहीं सत्तर हजार रुपए मिलेंगे, सत्तर हजार, ठीक है, ठीक है सर। हालांकि आपने अभी ऑपरेशन कमेंस नहीं किया है, ठीक है, आप सोच रहे क्यों ना एम को बेच दिया जाए और एन को खरीद लिया जाए। सर जी थोड़ा सा पहले सोच लेते ना तो ये जो लॉस दिख रहा है ना आपको ये नहीं होता, पर हो गया तो हो गया। आपसे पूछा जा रहा है कि आप सिर्फ एडवाइस ये करो कि हमें करना है कि नहीं करना है, और टैक्स का चक्कर नहीं है, बोल रहे जीरो टैक्स कंपनी, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको पंद्रह परसेंट लेना है। आपको याद रखना पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू दोनों अलग अलग है। अच्छा क्वेश्चन है भाई, बोले एडवाइस कीजिए कंपनी शुड रिप्लेसमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, and present calculation of discounted annual cash flow to the nearest without netting off. Important है, विदाउट नेटिंग ऑफ का मतलब क्या समझ रहे हो? विदाउट नेटिंग ऑफ का मतलब है कि भाई इसका अलग सीएफएटी वगैरह निकालो, present value of cash inflow, इसका अलग से मशीन एन का भी present value of cash inflow निकालिए, और फिर उन दोनों का इंक्रीमेंट, हमको रिप्लेसमेंट ही करना है, ऐसा नहीं है हम इंक्रीमेंटल सीएफएटी निकालते थे, बोले इंक्रीमेंटल सीएफएटी नहीं निकालो, इसका आप पीवीसीआई निकाल लीजिए और इसका भी पीवीसीआई निकाल लीजिए, दोनों का अलग अलग निकाल लीजिए, ठीक है, ठीक है, और इन दोनों को फिर बाद में नेट कर देना, शुरू में नेट करते हुए मत चलो। ऐसा क्यों बोल रहा है सर, वो बताऊंगा। यहां ये डिसीजन लेना है कि ओल्ड मशीन को रिप्लेस करना चाहिए कि नहीं करना। स्टार्ट करें, सोचते हैं सर अगर हम ओल्ड मशीन को हटा दे, ओल्ड मशीन जो ऑलरेडी लगी हुई है उसको हटाते हैं और उसकी जगह मशीन एन खरीदते तो दो लाख पचास हजार रुपया लगेगा आज। हाँ सर, जो दो लाख पचास हजार लगेगा इसको बेचने से कुछ मिलेगा भी तो? हाँ, कितना मिलेगा, सत्तर हजार रुपये मिलेगा। तो नेट मेरे जेब से कितना लग रहा है सर? नेट मेरे जेब से दो लाख पचास हजार माइनस सत्तर हजार कितना होता है?
सर एक लाख अस्सी हजार लगेगा। यस, एक लाख अस्सी हजार एक्स्ट्रा लग रहा है, पर एक्स्ट्रा आ कितना रहा है और एक्स्ट्रा आ कितना आ रहा है, इसका पीवीसीआई निकालते, इसका पीवीसीआई निकालते, नो डाउट इसका ज्यादा आएगा, तो एक्स्ट्रा कितना आ रहा है वो आपका निकल जाएगा। ठीक है जी, करेगा हम चालू करें। यस, तो पॉइंट नंबर टू क्या पूछ रहा है वो मैं समझाऊंगा। पहले पॉइंट नंबर वन, मैंने जितने भी क्वेश्चन उठाए हैं ना, अच्छे क्वेश्चन उठाए, टाइम लगेगा, लग जाने दो, पर ये क्वेश्चन एटलीस्ट इतना क्वेश्चन तो करके जाओगे। चलो जी, तो दो लाख पचास हजार ये लग रहा है आपको, ठीक है। सेल करोगे एक लाख दस हजार की और चालीस हजार, तो नेट सत्तर हजार रुपया हमारे पास आएगा, सेवेंटी थाउजेंड। तो एक्चुअल में हमारा पैसा कितना लग रहा है, एक लाख अस्सी हजार। इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो। अब हमको क्या निकालना है, हमें निकालना मशीन एम अगर हम चलाते हैं, एम का मतलब जो ऑलरेडी लगाया हुआ है, ये मशीन चलाते हैं, तो total present value of cash inflow कितना। स्टार्ट करें। तो वैसे सेल्स हम पहले लिखते हैं, इन्होंने सेल्स बाद में लिखा हुआ, कोई फर्क नहीं पड़ता। कितना यूनिट्स है, एक लाख पचास हजार। कितने का बिकेगा, छह रुपए का, इंटू सिक्स, नौ लाख। दूसरे साल भी छह रुपए। तीसरे साल याद है कि आपको क्या हुआ था, तो तीसरे साल से सात रुपए, आठ रुपए, नौ रुपए, एक लाख पचास हजार इंटू सात, दस लाख पचास हजार हो गया, बारह लाख हो गया, वो कर लेंगे। अब यहां की बात करो, यहां पहले साल छह लाख पचास हजार, फिर छह लाख पचास हजार ही था, फिर कितने परसेंट से बढ़ा था, दस परसेंट, तो छह लाख पचास हजार प्लस दस परसेंट, तो सर ये आ गया सात लाख पंद्रह हजार। अब सात लाख पंद्रह हजार में मत बढ़ा देना, छह पचास में ही बढ़ाना। It means ये जो बढ़ रहा है ना, कितना परसेंट, बीस परसेंट, वो सात लाख पचास हजार में मत बढ़ाना। यही गलती हो गई थी पिछली बार बच्चों से। मतलब सर छह लाख पचास हजार प्लस बीस परसेंट, सात लाख अस्सी हजार, ठीक। और फिर ये जाए, अब सेल्स में से ये एक माइनस कर देंगे ये चीजें, तो सेल्स में से ये माइनस करने पे कितना आ जाएगा हमारा, ये आ गया नेट कैश फ्लो, ठीक है। और फिर इसको क्या करोगे, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे, तो ये आ गया हमारा present value of cash inflow. Sir ये क्या किया नीचे, इस पे मत जाओ, ये नीचे क्या किया, ये आ गया present value of cash inflow, ठीक है। हाँ बोलो, हाँ सर, ये कौन सी मशीन से आया, ये आया मशीन एम।
मशीन एन में क्या स्पेशल था? बस यहाँ सर पूरा साढ़े छह लाख रुपए, उससे भी निकाल लेते हैं। तो मशीन एन से देखो, मशीन एन से ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बस ये हर साल का साढ़े छह लाख रुपए। तो ये आ गया मेरा cash inflow, C F B T, C F A T जो बोलना प्रेजेंट वैल्यू, तो ये आ गया। ये किससे पैसा आया? मशीन, नई मशीन से। तो thirteen lakh thirty two two hundred में से माइनस कर देंगे ग्यारह लाख चौंतीस हजार तीन सौ आठ, तो हमारा एक्स्ट्रा जाएगा ये, ठीक। तो ये आ रहा मेरा पीवीसीआई, उसमें से माइनस कर दिया वन लाख एटी थाउजेंड, तो ये आ गया एनपीवी। और क्या एनपीवी पॉजिटिव है? यस, अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो, तो हमें रिप्लेस कर देना चाहिए, बात खत्म। एनपीवी पॉजिटिव है ना भाई, ठीक है, ये तो हमसे हो जाता, रिप्लेसमेंट में कोई दिक्कत नहीं है। आगे और सुनो, वन तो हो गया, टू क्या बोल रहा, टू अच्छे से पढ़ना। Will there be any change in your view if machine M has not been installed? अगर ऐसा होता कि मशीन एम इंस्टॉल नहीं करते, अगर इंस्टॉल नहीं करते और आपको डिसाइड करना ये होता कि हम मशीन एम खरीदे कि मशीन एन खरीदे, तो फिर आप क्या करते? फिर तो दिक्कत ही खत्म हो जाती, फिर तो हो गया हमारा यहाँ क्वेश्चन, हमने ऑलरेडी काम कर चुका है। अगर हम मशीन एम खरीदते तो इतना पैसा आता, पर मशीन खरीदना भी तो पड़ता, तो दो लाख दस हजार रुपए जाता, तो हमारा एनपीवी कितना आ जाता। अब यहाँ मुझे माइनस करना पड़ेगा दो लाख दस हजार। अब ये मेरे काम, क्योंकि अभी हमने खरीदा नहीं है, अगर खरीदते तो इतना पैसा आता और दो लाख दस हजार की मशीन खरीदते तो एनपीवी आता nine two four three zero eight. पर अगर हम वो वाली मशीन खरीदते तो एनपीवी आता तो one zero eight double two double zero. तो उस हिसाब से हमें किसमें एनपीवी ज्यादा, मशीन एन में, तो मशीन एन एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ठीक है जी, कैसा लगा क्वेश्चन? बेहतरीन। चले अगले क्वेश्चन पे, कैसा? चलो जी, अब अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। ओहो, ये वाला क्वेश्चन पहले CMA Final में था और CMA Final में पहले कैपिटल वेस्टिंग में था।
पढ़े जी। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसको बोलते थे ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल बोला करते थे। हालांकि मैं फिर से बोल दूं कि यहाँ जो CMA इंस्टीट्यूट में है उनमें प्रेजेंटेशन किसी और तरीके से, CMA इंस्टीट्यूट में प्रेजेंटेशन किसी और तरीके से और CA इंस्टीट्यूट में प्रेजेंटेशन किसी और तरीके से। मेरा जो पूरी तरह से टारगेट है वो टारगेट ये है कि मैं इसका जो प्रेजेंटेशन है इसमें जो सॉल्यूशन दे रखा है मैंने साथ में वो CMA वाला ही सॉल्यूशन, तो टेंशन नहीं। कब आया था ये क्वेश्चन सर? ये आया था एग्जाम में दिसंबर 2017। क्वेश्चन रीड करना पड़ेगा, अच्छे से करना, अच्छा क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ जरा देखते हैं। A company is committed to run its production line for 4 years for supply of a spare parts. मैं आपको बता दूं क्वेश्चन है क्या, क्योंकि ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है तो जरा एक बार समझना। जैसे मान लो यार हम कार लेते हैं, कार खरीद लिया, और कार तो यार धीरे धीरे पुरानी होते जाती है। हाँ सर, और ऐसा भी नहीं कि चलेगी नहीं, चल सकती है। तो जब हम कार खरीदते हैं ना तो हमारे मन में ऐसा आता है कि यार एक काम करते हैं, हर साल नई नई कार खरीदते हैं। तो नई कार खरीदने का फायदा क्या, हर साल नहीं खरीदते, आ, आज खरीदा, एक साल चलाया, बेच दिया और नई कार खरीद लिया। तो सर ऐसे में तो बहुत पैसा खर्चा होगा। बेटे सुनो ना, कैसे खर्चा होगा? जब मैंने एक साल चलाकर बेच दिया तो मेरा मेंटेनेंस का तो कुछ है ही नहीं है। हाँ सर, और सुनो, जब मैं एक ही साल चलाकर बेचूंगा तो वो जो कार है क्या वो महंगे में बिकेगी? यस भाई, एक ही साल तो चली है यार कार, तो महंगे में बिकेगी। तो मैं मेरा मेरे मन में ये है कि यार हर साल कार खरीदता हूँ, चलाता हूँ, बेच दूंगा, फिर अगले साल फिर नई कार खरीदूंगा, फिर एक साल चलाऊंगा, फिर बेचूंगा। ये भी एक तरीका है। दूसरा क्या तरीका हो सकता है सर? दूसरा ये तरीका होता है यार दो दो साल। तो मतलब सर आज खरीदा, इस साल भी चलाया, अगले साल भी चलाया, तो हो सकता अगले साल चलाने के लिए मुझे मेंटेनेंस का खर्चा लग जाए, लग जाने दो, एक साल ही मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा ना यार, और दूसरे साल के एंड में मैं बेच दूंगा कार, वो भी एक फायदा है। या फिर ऐसा हो सकता है यार तीन तीन साल, मतलब यार कार खरीदूं तीन साल चलाऊं, तो तीन साल बाद जो सेल्वेज मिलेगा ना वो थोड़ा कम हो मिलेगा। बात समझ में आ रहा है? यही वाला डिसीजन है कि हर साल चेंज करना है, कि हर दो साल में चेंज करना है, कि हर तीन साल में चेंज करना है, कि हर साल चार साल में चेंज, इस तरह से क्वेश्चन होता है। और CA Final में तो बहुत अच्छे प्रेजेंटेशन से करवाया, पर मेरा टारगेट आपको बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट पे नहीं ले जाना है। मेरा टारगेट है जो CMA इंस्टीट्यूट ने करवाया वैसे मैं करवा के काम खत्म कर, एग्जाम पास में है, ज्यादा रिसर्च नहीं करेंगे।
ठीक है सर। तो लिखा है company is committed to run its production line for four year for supply of spare parts at the end of fourth year. ठीक है, प्रोडक्शन will be stop. सिर्फ चार साल की बात है साहब, चार साल में हमारा प्रोडक्शन खत्म हो जाएगा, चार ही साल काम करना है हमको। A machine is used for this project production which has to be purchase at the beginning of first year. ठीक है, बोले कोई मशीन यूज कर रहा है जो फर्स्ट ईयर में हम खरीदेंगे। This machine can be replaced at the end of first year. अच्छा, रिप्लेस किया जा सकता है कब? फर्स्ट ईयर के एंड में, या तो सेकेंड ईयर के एंड में, या तो थर्ड ईयर के एंड में, are used up to the fourth year. बताओ आप मशीन रिप्लेस कर सकते हो या तो फर्स्ट ईयर एंड, या तो सेकेंड ईयर एंड, या तो थर्ड ईयर एंड, या तो फोर्थ ईयर एंड। ठीक है, at the end of fourth year the machine will have to be sold since production is discontinued. Assume that maintenance cost are incurred at the end of year only if the machine is to be used in the next year. बात सही है। अगर मैं एक साल बाद ही मशीन को बेचने वाला हूं, एक साल बाद ही, तो सर मैं मेंटेनेंस करवाऊं ही क्यों? मेंटेनेंस करवा के बेचूँगा, बेवकूफी है। हाँ, अगर मैं दूसरे साल मशीन को यूज करने वाला हूं, सेकंड ईयर भी, तो भाई फर्स्ट ईयर में अगर मेंटेनेंस मांग रहा है, खर्चा मांग रही है मशीन, तो करवाना पड़ेगा, क्योंकि अगले साल फिर यूज करना है। तो बोले अगले साल अगर यूज करना है तो फिर फर्स्ट ईयर में आपको मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा। Cost incurred to run machine according to its age, ठीक है, मेंटेनेंस का खर्चा बढ़ेगा, बोले अगर एक साल यूज करोगे तो मेंटेनेंस कम लगेगा, पर अगर आप दो साल यूज करोगे तो मेंटेनेंस बढ़ेगा। और सेल्वेज अगर पहले साल बेच दोगे तो ज्यादा की बिकेगी, दूसरे साल बेचोगे तो कम की बिकेगी। ठीक है। Replacement of machine will made at the same cost as the original machine. बोले मशीन की कीमत नहीं बढ़ेगी, जो छह लाख रुपए की मशीन अभी है वही छह लाख रुपए की चार साल दो साल में भी आपको छह, छह लाख रुपए की मिलेगी। टैक्स का रेट है चालीस परसेंट, ठीक है, मतलब मेंटेनेंस नेट ऑफ टैक्स करना पड़ेगा, सैलवेज नेट ऑफ टैक्स करना, और डेप्रिसिएशन है तो डेप्रिसिएशन पे टैक्स सेविंग्स होगा। ये सब बताया हुआ है। आपको क्या करना है, बोले present year wise undiscounted, undiscounted, बोले डिस्काउंटिंग मत करना, बस आप हमें कैश फ्लो बताना। बताओ, काश बोलता कि बताओ डिसाइड कीजिए कि हर साल चेंज करना है कि एक साल बाद चेंज करना, कि ये पूछता तो मजा आता। बोले नहीं, आप डिस्काउंटिंग मत कीजिए, सिर्फ आप कैश फ्लो बताइए।
अगर आप एक साल है या दो साल है या तीन साल है या चार साल है, प्लस साइन लगा देना इनफ्लो में और माइनस साइन लगा देना आउटफ्लो में। वाह, thank you. और साथ में आपको प्रेजेंट करना है डिस्काउंट। अब बोले डिस्काउंटिंग भी करना, कौन से किस रेट से, पंद्रह परसेंट के, और सिर्फ सिर्फ किस साल के, बोले अगर दो साल में चेंज करते हो तब। It means अगर हर साल चेंज कर रहे हो मशीन तो बोले सिर्फ कैश फ्लो बताना, हर दो दो साल में चेंज कर रहे हो तो बोले फिर आप फैक्टर भी देखना, फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना। हर तीन साल में तो सिर्फ बोले कैश फ्लो बताना, हर चार साल में तो सिर्फ कैश फ्लो बताना, बस यही बोला है। समझने की कोशिश कर, आराम से समझ। अगर मैं मशीन हर साल चेंज करता, एवरी ईयर, हर साल चेंज करता हूँ तो सुनो बिल्कुल साथ देना मेरा। हम्म, अब साथ देना। ये हो गया जीरो, ठीक है, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, लास्ट में कितना, हर साल आज मैंने मशीनरी खरीदा, कितना गया मेरे, सर छः छः लाख गया। ठीक एक साल बाद फर्स्ट ईयर के एंड में डेप्रिसिएशन जो होता है, डेप्रिसिएशन आज मशीन खरीदा आज ही डेप्रिसिएशन थोड़ी नहीं लगेगा, ईयर एंड में लगेगा, तो उस पर सर टैक्स सेविंग्स होगा। और हंड्रेड परसेंट बोल रहा, हंड्रेड परसेंट कब डेप्रिसिएशन लगाना, फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर में डेप्रिसिएशन लग जाएगा और उस पर टैक्स सेविंग कितना होगा, फोर्टी परसेंट, तो छः लाख का फोर्टी परसेंट। तो सर फर्स्ट ईयर के एंड में मेरा फायदा है, यस, कितने का फायदा है, दो लाख चालीस हजार tax savings on depreciation, agree. और उसके बाद फर्स्ट ईयर के एंड में ही मैं मशीन भी बेच दूंगा। और सर एक साल में ही मशीन बेच रहे हो, यस, और कितने की बिकेगी एक साल में मशीन, सर तीन लाख बीस हजार की, पर टैक्स भी तो लगेगा। टैक्स क्यों लगेगा, क्योंकि बुक वैल्यू तो जीरो हो गई, तो तीन लाख बीस हजार का कितना परसेंट, फोर्टी परसेंट काट के तो तीन लाख बीस हजार इंटू सिक्सटी परसेंट, तीन लाख बीस हजार इंटू, तो सर पैसा आएगा वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। सुनोगे सुनोगे सुनोगे, फर्स्ट ईयर में आज मशीन खरीदा, एक साल यूज किया, उस पर डेप्रिसिएशन फर्स्ट ईयर के एंड में डेप्रिसिएशन पे टैक्स भी हो गया और salvage value net of tax मिला। लो तो फर्स्ट ईयर में मैंने बेच दिया मशीन, पर आपको सेकंड ईयर के बिगनिंग में खरीदना भी पड़ेगा भाई। यस, तो मेरे जेब से कितना जाएगा? मेरे जेब से छह लाख रुपए फिर जाएगा, फर्स्ट ईयर में छह लाख रुपए जाएगा। अब फिर क्या होगा उसके बाद? फिर वही काम, दो लाख चालीस हजार, क्योंकि एक साल डेप्रिसिएशन क्लेम कर दूंगा इस मशीन पे और इसी को बेच दूंगा तो one lakh ninety two thousand अलग मिलेगा मुझको, ठीक है। और फिर मुझे फिर खरीदूंगा छह लाख, किस पीरियड के लिए छह लाख खरीद रहा हूं? इस पीरियड के लिए। फिर डेप्रिसिएशन कितना आ जाएगा सर? दो लाख चालीस हजार, और एक साल में ही तो मशीन बेच रहा हूं तो वन नाइन्टी टू मिलेगा। और फिर सर एक मशीन खरीदना पड़ेगा वापस छह लाख की, वो यहां खरीदना पड़ेगा, फिर कितना आएगा? दो लाख चालीस हजार और एक लाख बयानवे हजार। ये मेंटेनेंस होगा कि नहीं होगा? कहां से मेंटेनेंस होगा? आप चला ही नहीं रहे हो मशीन, आप आज खरीदते हो, साल के एंड में बेच देते हो, फिर खरीदते हो, मेंटेनेंस क्यों करवाओगे जब बेचना ही है? अच्छा सर यहां खरीदेंगे, अब क्यों खरीदेंगे? काम हो चुका है, चौथे साल के एंड में क्यों खरीदे? तो ये कैश फ्लो है और ये कैश फ्लो उसने बताया। अगर आप हर साल चेंज करते तो, तो सॉल्यूशन देखोगे तो ये सॉल्यूशन लिखा हुआ है, रिप्लेसमेंट एवरी ईयर। हर साल मेरे जेब से जाएगा कितना? छह लाख, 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 ठीक है। आगे देखोगे आएगा कितना? दो चालीस, दो चालीस, दो चालीस, दो चालीस, क्या है? टैक्स सेविंग्स, और साथ में salvage one ninety two, one ninety two, one ninety two, और ये कैश फ्लो हमको दिखाना है बस, और कुछ नहीं करना, ये कैश फ्लो दिखाना हो जाएगा। अगर रिप्लेस होता दो साल में तो क्या होता? अगर हर दो दो साल में रिप्लेस होता तो क्या होता? बस यही सोचना। हाँ सुनो के ध्यान, ये जीरो, अब सोचना बेटे, ये वन, ये टू, ये थ्री। आज मशीन खरीदा कितना? छह लाख। ये क्वेश्चन करवाना नहीं चाहिए पर यार ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए। कितना गया? छह लाख। एग्री।
फर्स्ट ईयर में नो डाउट मशीनरी दो लाख चालीस हजार, टैक्स सेविंग्स हो रहा है, डेप्रिसिएशन का टैक्स सेविंग्स दो लाख चालीस हजार, ठीक है सर। सर बेचेंगे तो नहीं, नहीं बेच नहीं सकते, बेचना तो हमें यहाँ है सर, मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा सर अब, और मेंटेनेंस का कितना खर्चा है एक लाख साठ हजार, आफ्टर टैक्स कितना सर एक लाख साठ हजार का सिक्सटी परसेंट हमारे जेब से आज जाएगा नाइन्टी, मजबूरी, ठीक है। तो ये मशीन कहाँ के लिए खरीदा था सर, दो साल यूज करने के लिए, दो साल ये होता है। अब जैसे ही दो साल हुआ डेप्रिसिएशन टैक्स सेविंग तो होगा नहीं, क्या मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा कि नहीं करवा? सर यहाँ बेचने वाले हो, हाँ, तो क्यों करवाएँगे मेंटेनेंस सर, मेंटेनेंस तो होगा ही नहीं। अच्छा तो यहाँ मेंटेनेंस का खर्चा नहीं होगा, बस इस साल किया ताकि आप अगले साल काम कर सकें, ठीक है। उसके बाद यहाँ बेच देंगे तो कितने की बिकेगी, दो साल बाद दो लाख चालीस हजार की बिकेगी, आफ्टर टैक्स दो लाख चालीस हजार इंटू सिक्सटी, नहीं सिक्सटी नहीं कितना है, दो लाख चालीस हजार इंटू सिक्सटी परसेंट, तो सर मशीन बिकेगी हमारी यहाँ वन लाख फोर्टी। पर हमको सर थर्ड अब बेच दिया तो नहीं भी तो खरीदना पड़ेगा, यस, तो यहाँ हमारे जेब से कितना जाएगा छह लाख। अब ये कितने पीरियड के लिए खरीदा है, दो साल, तो डेप दो लाख चालीस हजार क्या आ जाएगा tax saving on depreciation year end में, और नाइन्टी सिक्स थाउजेंड एक मेंटेनेंस का खर्चा तो ये है ना सर। सर मेंटेनेंस का खर्चा तीसरे साल में, तीसरे साल नहीं है भाई, यहाँ से काउंट करोगे तो ये हो जाएगा मेरा फर्स्ट ईयर और ये बन जाएगा मेरा सेकंड ईयर, वही चीज है बच्चे, यहाँ कंफ्यूज तो नहीं हो रहा है, ये याद रखना, यहाँ ये फर्स्ट, यहाँ के लिए ये फर्स्ट, यहाँ के लिए ये फर्स्ट, यहाँ के लिए ये फर्स्ट, ये मत सोचना कि ये फोर्थ ईयर है, थैंक गॉड फैक्टर है नहीं ये बीच में, फैक्टर होता तो फंस जाते हैं, ठीक है सर। तो यहाँ खरीदा तो यहाँ के लिए फर्स्ट ईयर में डेप्रिसिएशन वो होगा, टैक्स सेविंग्स होगा, और साथ में मेंटेनेंस तो करवाना पड़ेगा, कितना गया नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, और फिर यहाँ कितना आ जाएगा one lakh forty four thousand, और यहाँ सर मशीनरी खरीदने की जरूरत नहीं, one lakh forty four thousand किसका है ये वाला, और साथ में टैक्स सेविंग्स कुछ नहीं होगा, बस बात खत्म हो गई, one lakh forty four thousand जाएगा, दैट्स इट, बस इतना ही है। देखिए कि कैसा किया है उन्होंने, पहले साल छः लाख, अगर दो दो साल में छः लाख छः लाख, ये तो सही है, छः लाख छः लाख, दो चालीस दो चालीस, मेंटेनेंस करवाया है, मेंटेनेंस का हाँ नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सिक्स होगा, कोई शक की बात नहीं, मैंने भी वही लिया होगा नाइन्टी सिक्स, हाँ नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सिक्स, ठीक है, और one lakh forty four thousand, one lakh forty four, that's it. और फैक्टर भी लिखना, क्योंकि उसने बोला सेकंड ईयर का जो है ना, सेकंड ईयर का, सेकंड ईयर का कैश फ्लो, वो डिस्काउंटेड कैश फ्लो दिखाओ, मतलब फैक्टर से मल्टीप्लाई करके ये भी आपको दिखाना, ठीक है।
मजा आ गया। अब रिप्लेस क्या करना है सर? रिप्लेस करना है एवरी थ्री, तीन साल में रिप्लेस। रफ कर दूं, अगर तीन साल में रिप्लेस करना होता तो कैसे? हर तीन साल, ये जीरो, ये वन, ये टू, थ्री और ये। अब की बार हमको कितने साल में रिप्लेस करना है? तीन साल। यहां गया कितना? छह लाख, एग्री, छह लाख गया। फर्स्ट ईयर में तो डेप्रिसिएशन हो जाए, याद रखना ये कितने पीरियड के लिए? तीन साल। तीन साल यूज करेंगे सर हम इसको। तो फर्स्ट ईयर में दो लाख चालीस हजार टैक्स सेविंग्स ऑन डेप्रिसिएशन, कोई दिक्कत नहीं, दो लाख चालीस हजार ही होगा। मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा अगर आपको अगले साल मशीन चलाना है तो। कितना मेंटेनेंस है? एक लाख साठ हजार। एक लाख साठ हजार का सिक्स माइनस हो जाएगा नाइन्टी। सर दूसरे साल भी मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा क्योंकि और एक साल चलाना है, तो one lakh eighty thousand maintenance, तो वन लाख एटी थाउजेंड, तो यहाँ जाएगा माइनस वन लाख। जब मैं थर्ड ईयर के एंड में पहुंचा तो अब मुझे मेंटेनेंस नहीं करवाना है क्योंकि मुझे मशीन बेचना है, मेंटेनेंस करवा के थोड़ी नहीं बेचूंगा। तो एक लाख साठ हजार इंटू सिक्सटी परसेंट, तो प्लस हो जाएगा नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। पर मशीन बेचोगे कितने? छः लाख की, सॉरी मशीन खरीदना भी पड़ेगा छः लाख। और जब फोर्थ आएगा क्या यहाँ मेंटेनेंस करवाना पड़ेगा? नहीं करवाना पड़ेगा क्योंकि नई मशीन खरीदा है। फोर्थ ईयर जैसे ही आया तो मेरा प्लस हो गया दो लाख चालीस हजार टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन, और उसके बाद मशीन बेच दूंगा एक साल बाद, कितने की मशीन बेचेगी? तीन लाख बीस हजार का सिक्सटी परसेंट, तो प्लस हो जाएगा वन लाख नाइन्टी मशीन मेंटेनेंस का लगेगा। तो अब सीधी सीधी बात करें, क्वेश्चन में दिया है छः लाख आज और छः लाख यहाँ, ठीक है सर, दो लाख चालीस हजार यहाँ जब मशीन खरीदा उसके एक साल बाद मेंटेनेंस का ninety six thousand, one lakh eight thousand, ninety six thousand, one lakh eight, ठीक है। ये गलत दिया है इंस्टीट्यूट ने, ये गलत है, 96,000 आ ही नहीं सकता, ये सीएमए इंस्टीट्यूट की गलती है 100%। और सर ये 96,000 किस चीज़ का आया, 96,000 प्लस किया स्क्रैप वैल्यू, थर्ड ईयर में बेचोगे और लास्ट में तो बेचना ही पड़ेगा आपको। ये आ गया अगर आप रिप्लेस करते हो कब, हर 3 साल में। और लास्ट अगर आप रिप्लेस करते हो 4 साल, तो फिर कुछ सोचना नहीं है, फिर तो आज पैसे लगाए, टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन आ गया, मेंटेनेंस आपको करवाना ही पड़ेगा और सेल्वेज लास्ट में आएगा, बस बात खत्म। फिर तो इजी है। सर क्वेश्चन बनाने में तो बहुत टाइम लगा रहा। हाँ जी, मैं क्या करूं, हो जाएगा। चले आगे, क्वेश्चन नंबर 10 करवाना पड़े, करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में आया हुआ दिसंबर 2017। एटलीस्ट अच्छे क्वेश्चंस तो मैं आपको करवा ही दूं। और मैं जो करवा रहा हूँ वो किसके, कौन से प्रेजेंटेशन से करवा रहा हूँ, सीएमए वाले प्रेजेंटेशन। और मैं सबसे, मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूँ, अगर कैपिटल बजटिंग में कुछ मुश्किल है तो रिप्लेसमेंट। एक बार रिप्लेसमेंट हो गया, हालांकि यहाँ से क्वेश्चंस कम आते हैं, पर यार सीक्वेंस वही है। ऐसा नहीं है कि मैं पहले आपको आर ए डी आर करवा दूं या डिसीजन ट्री करवा दूं। हालांकि question decision tree, certainty equivalent उससे ज़्यादा आते हैं। तो पर आज के लेक्चर के चक्कर में अगला वाला लेक्चर मत छोड़ो, अगला वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It means questions वहाँ से ज़्यादा आते हैं। पर ये देखना तो पड़ेगा, यही सीक्वेंस में काम किया, इसी सीक्वेंस में मैंने आपको पढ़ाया, तो कम से कम रिवीजन भी मैं आपको वैसे ही करवाऊँ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। A manufacturing company has old machine with machine having no book value. पहले से कोई मशीन है ओल्ड और उसका बुक वैल्यू जीरो है, पर उसको अभी कितने का बेच, बेच सकते हो सर? उसको बेच सकते हैं अभी हम 1 लाख रुपए में बेच सकते हैं। It can be used for, ओहो, आप ऐसा नहीं कि ये मशीन खत्म हो चुकी है, आप इसको कितने साल तक चला सकते हो और <clears throat> बोले 5 साल तक हम इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बोले फिर पैसा नहीं मिलेगा, अभी 1 लाख रुपए की बिक रही तो बिक रही, उसके बाद कोई पैसा वैसा नहीं मिलने वाला, उसके बाद तो आपको जीरो मिलेगा। ठीक है, अब क्या करें? तो बोले दो option, option number 1, option number 2। बताओ भाई क्या ऑप्शन है? <clears throat> पहला है कि यार इसी मशीन को अपग्रेड कर लेते हैं। वाह, अपग्रेड करने की बात, ठीक है। तो पहला ऑप्शन, ऑप्शन 1, अपग्रेड कितना रुपया लगेगा भाई अपग्रेड करने का? बोले लगेगा बीस लाख रुपए। ठीक है जी, बीस लाख। और कितने साल चलेगी अपग्रेड करने के बाद? पांच साल। और अपग्रेड नहीं करते तो भी पांच साल चल रही है, तो फिर अपग्रेड करने का फायदा क्या? कुछ फायदा होगा ना यार। और पांच साल बाद कितने की बिक जाएगी? नहीं, पांच साल बाद बीस लाख पूरा डेप्रिशिएट, फुल डेप्रिशिएट करना, फुली डेप्रिशिएट, ठीक है, पांच साल। और पांच साल बाद बोले कितने की बिकेगी मशीन? बोले पांच साल बाद सेल्वेज वैल्यू रहेगी पचास। अगर हम क्या करते हैं, अपग्रेड कर देते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू क्या है? ऑप्शन नंबर टू बोले रिप्लेस कर दो भाई, अपग्रेड अपग्रेड में कुछ नहीं रखा, बोले नई मशीन खरीद, न्यू, रिप्लेस ही कर दीजिए, टेंशन खत्म, ठीक है भाई। अगर रिप्लेस करते हो तो कॉस्ट कितना पड़ेगा? बोले चालीस लाख। और अभी कितना पड़ रहा था? बीस लाख। अगर अपग्रेड कर रहे हो तो बीस लाख, और अगर नहीं खरीद रहे हो तो चालीस लाख, ठीक है। और लाइफ कितनी है? फाइव ईयर्स, ही लाइफ रहेगा। और इसको भी फुली डेप्रिशिएट करना, ये फुली इंपॉर्टेंट है ना। और पांच साल बाद मशीन कितने में बिकेगी? तो बोले वो बिकेगी सेल्वेज वैल्यू दस लाख की बिकेगी, ठीक है सर। आगे बढ़े। The following figures are after tax cash profit in rupees without depreciation sealed and the salvage value. बोले नीचे जो दिया है एक्चुअल में ये सी एफ ए टी ही दिया है, बस इसमें हमने टैक्स सेविंग्स ऑन डेप्रिसिएशन और सेल्वेज को कंसिडर नहीं किया। ठीक है भाई, वो टैक्स सेविंग और डेप्रिसिएशन हम अलग से देख लेंगे। बोले पहले जैसे काम हो रहा था अगर वैसे काम हो, एग्जिस्टिंग मशीन ना तो अपग्रेड कर रहे हैं ना तो रिप्लेस कर रहे हैं, तो बोले उससे हम कमा रहे थे दस लाख, दस अस्सी, ग्यारह बीस, बारह लाख और तेरह लाख। हमने कहा अपग्रेड करते हैं ना, बीस लाख लगाते हैं, दिक्कत क्या है? बोले अगर आप बीस लाख रुपए आज खर्च करते हो तो सुनो एक बात, पैसा भी ज्यादा आएगा। और हमने कहा अगर न्यू खरीद ले तो बोले फिर तो और भी ज्यादा आएगा। तो अब सवाल ये है, ये इधर भी ज्यादा आ रहा, इधर तो और भी ज्यादा आ रहा, पर इधर लग भी रहा है बीस लाख, इधर ओल्ड मशीन को बेच नहीं सकते, पर बोले अगर आप न्यू मशीन खरीद रहे हो तो और भी ज्यादा आ रहा, पर पैसा ज्यादा लग रहा, चालीस लाख रुपए लग रहा। हालांकि यहां आप ओल्ड मशीन को बेच सकते हो कितने में, एक लाख रुपए। डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज करना है, पंद्रह परसेंट।
Consider that salvage value and profit will subject to tax, ठीक है, चालीस परसेंट टैक्स जो है वो माइनस करना है, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। Salvage value and profit will be subject to tax at the rate normal rate of forty percent, ये तो आफ्टर टैक्स दिया है, इसमें तो टेंशन नहीं है। Present and incremental analysis of, ये इंपॉर्टेंट है, option one and option two, बोले इंक्रीमेंटल एनालिसिस कीजिए, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ कंपैरिजन मत कीजिए, पहले बोले इन दोनों का आपस में कंपैरिजन कीजिए। इंक्रीमेंटल it means कि एक्स्ट्रा कितना लग रहा है। अगर मैं ऑप्शन वन में जाता हूं तो बीस लाख रुपए लग रहा है, अगर मैं ऑप्शन टू में जाता हूं तो चालीस लाख रुपए लग रहा है, तो एक्स्ट्रा कितना लग रहा है, बीस लाख रुपए। It means मुझे जो इंक्रीमेंटल एनालिसिस करना वो कौन-कौन से ऑप्शन में करना, ऑप्शन वन ऑप्शन टू, तो एक्स्ट्रा कितना आ रहा है इन दोनों में करना पड़ेगा, करेगा। तो ये निकालना आपको option one versus option two incremental analysis करना, ठीक है सर। तो बताओ एक्स्ट्रा कितना आ रहा है सर, इधर न्यू से एक्स्ट्रा आ रहा एक लाख, फिर आ रहा एक लाख, फिर आ रहा तेरह लाख अस्सी हजार माइनस बारह बीस, एक लाख साठ हजार, एक लाख अस्सी हजार और दो लाख, कोई निकाला होगा, ये निकाला एक्स्ट्रा, उसको फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ गया four seven zero two four zero. अगर मैं न्यू मशीन खरीदता हूं तो किसके अपेक्षा अपग्रेड, अपग्रेड करने की अपेक्षा न्यू खरीदता हूं तो मुझे एक्स्ट्रा मिल रहा है, और जो एक्स्ट्रा मिल रहा है उसका प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है, यहां लिख लिया। अब और एक क्या फायदा जरा देखो, अच्छे से देखो, यहां बीस लाख पे डेप्रिसिएशन लगेगा, बीस लाख डिवाइडेड बाय पांच करो सर, सेल्वेज माइनस नहीं होगा क्योंकि फुली डेप्रिशिएट करना है। तो सर यहां डेप्रिसिएशन है चार लाख और यहां डेप्रिसिएशन चालीस लाख पे लगेगा, यहां डेप्रिसिएशन है आठ लाख, तो उस हिसाब से सर टोटल एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन लगेगा चार लाख और उस पर टैक्स सेविंग भी हो जाएगी, और टैक्स सेविंग है चालीस परसेंट, तो वो भी तो लेना पड़ेगा। आठ लाख माइनस चार लाख का चालीस परसेंट, एक लाख साठ हजार का टैक्स सेविंग्स होगा, हर साल होगा, और हर साल को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया present value of tax saving on depreciation.
ठीक, तो न्यू मशीन से एक ये भी फायदा, एक ये भी फायदा। न्यू मशीन से और एक फायदा सेल्विस। अच्छा सर सेल्विस का भी फायदा, हाँ न्यू मशीन दस लाख की बेचेंगे और अगर अपग्रेड करवा दे तो पचास हजार, तो साढ़े नौ लाख रुपए एक्स्ट्रा मिल रहा है, आफ्टर टैक्स कर लेना, नौ लाख पचास हजार इंटू आफ्टर टैक्स करो इंटू सिक्सटी परसेंट, तो सर पांच लाख सत्तर हजार, और ये मिलेगा फिफ्थ ईयर में, तो ये भी एक फायदा। तो देखा जाए तो न्यू मशीन खरीदने से ये भी फायदा, ये भी फायदा, ये भी फायदा है, लेकिन एक्स्ट्रा पैसा भी तो खर्चा हो रहा है। किससे कंपैरिजन कर रहा हूं? अपग्रेड करके। एक्स्ट्रा कितना पैसा खर्चा हो रहा है? बीस लाख। सर न्यू मशीन से तो और एक फायदा, वो पुरानी वाली ओल्ड है उसको भी तो बेच दोगे, यस एक लाख की बिकेगी वो, साठ परसेंट साठ हजार रुपये। ये मैं भूल गया था, यहां मुझे याद है, ये आप भी भूल सकते हो, ठीक है। तो उस हिसाब से मेरा एनपीवी कितना आया है, डिक्रीज हो गया बोले एनपीवी। तो सर न्यू मशीन मत खरीद, अपग्रेड ही जाता अच्छा, ठीक है जी, क्योंकि एनपीवी कम आ रहा है, ठीक है सर। दूसरा क्या बोल रहा है, evaluate better option over continuing with the old machine without. वो बोल रहा है कि चलो ठीक है फाइनल हो गया, नहीं नहीं तो नहीं खरीदना ना, नहीं अब अपग्रेड करवाना, बोले नहीं खरीदने की अपेक्षा अपग्रेड करवा लो ज्यादा अच्छा है। तो बोले अब ये डिसाइड करो अपग्रेड करवाना है कि वैसे ही पुराना, अपग्रेड नहीं करवाना। अब बताओ, अब मतलब यार रिक्वायरमेंट अजीब टाइप से, बोले अब न्यू को तो उड़ा ही दो, उड़ा दिया हमने न्यू को। अब बोल रहा अब ये डिसाइड कीजिए अपग्रेड करवाए कि नहीं करवाए। तो चलो अपग्रेड करवाते तो और अपग्रेड नहीं करवाते तो, अपग्रेड करवाने से हमें कितना लग रहा है, बीस लाख, बीस लाख एक्स्ट्रा लग रहा है। पर अब यहां डिसाइड करो कि हर साल आ कितना रहा है एक्स्ट्रा, दस लाख, ग्यारह लाख, दस अस्सी, ग्यारह अस्सी, ग्यारह बीस, बारह, मतलब हर साल एक एक लाख रुपए एक्स्ट्रा आ रहा है, ठीक है। हर साल एक एक लाख रुपए एक्स्ट्रा आ रहा, पांच साल तक तो इतना पैसा आएगा। अगर हम अपग्रेड करवाते तो एक्स्ट्रा आएगा इतना पैसा। डेप्रिसिएशन, ओल्ड मशीन की तो बुक वैल्यू बची ही नहीं थी, तो जो अपग्रेड करवा रहा है बीस लाख उस पर डेप्रिसिएशन आएगा, यस चालीस परसेंट, ये आ गया टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन। और बोलो और किस चीज का फायदा, बस सर और क्या बचा, सैल्वेज, ओल्ड का तो बुक वैल्यू को लास्ट में सैल्वेज कुछ बचा नहीं है, जो अपग्रेड करवा देते तो पचास हजार की बिक जाती, आफ्टर टैक्स कर लेंगे तो ये आ जाएगा, तो टोटल आएगा ये, ये और पैसा लगेगा बीस लाख, तो यहाँ भी नेगेटिव है। तो साहब ऐसा है मशीन जैसी है वैसी पड़ी रहने दो, ज़्यादा अच्छा। अच्छा क्वेश्चन था। चले अगले क्वेश्चन पे।
ओहो, क्वेश्चन नंबर इलेवन, बेहतरीन क्वेश्चन। तो इतना बड़ा क्वेश्चन करे कि नहीं करे, आ, कुछ है नहीं है, थोड़े से जल्दी से बता दूंगा मैं कैसे कर। एक बार रीड करो इसको। चलो जी, ये क्वेश्चन, हाँ जी, एक बार पढ़ेगी क्या लिखा हुआ लिखा है एन इटरली, इटरी मतलब रेस्टोरेंट की बात कर, an eatery is located in its own premises at street A in a city. वो क्या रहा है, एक ऑन प्रेमाइसिस है जिसका नाम है स्ट्रीट ए, वहां ऑन प्रेमाइसिस है और वहां एक रेस्टोरेंट चलता है। कब आया था ये क्वेश्चन? बड़ा क्वेश्चन है यार। आया कब था? दिसंबर 2016। कितने नंबर का है? बारह नंबर। सर आजकल इतने बड़े क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते उससे मुझे मतलब नहीं है, मुझे बस इससे मतलब है कि आपका एक एक क्वेश्चन कवर हो जाए एग्जाम के स्पेशल। तो स्ट्रीट ए में ऑलरेडी बिजनेस है, the management is planning to relocation to a nearby a nearby new location college road, और आप उसको शिफ्ट करना चाहते हो कहाँ? कॉलेज रोड, कॉलेज रोड में शिफ्ट करना चाहते हो। मतलब जो रेस्टोरेंट यहाँ चला रहे थे उस रेस्टोरेंट को कॉलेज रोड में शिफ्ट करना चाहते हो। अच्छा है, कॉलेज के सामने। और यहाँ भी प्रेमाइसिस किसकी है? खुद की premises. Two year ago the college road location was considered and two lakh was paid to consultant for site study. दो साल पहले क्या हुआ था, आ, किसी से हमने एडवाइस लिया था कि यार रेस्टोरेंट कहीं यहाँ से कहीं और शिफ्ट किया जाए, और जिससे एडवाइस लिया था उसने बताया था कि यार कॉलेज रोड में शिफ्ट कर दीजिए, अच्छी बात है, और उसके लिए उसने दो लाख रुपया लिया था, ठीक है, पर वो तो हो चुका है। This is sunk cost. आप तो कॉस्ट वाले हैं, आपको क्या बताऊं, ठीक है। तो दो साल में काम क्यों नहीं करवाया? बोले मेट्रो का, मेट्रो रेल कंस्ट्रक्शन चल रहा था इसलिए हम शिफ्ट नहीं कर पाए थे, ठीक है। अब जो बोले रोड जो है वो फिट हो चुका है, तो अब हम सोच रहे हैं कि चलो अब रेस्टोरेंट यहाँ बंद कर दिया जाए स्ट्रीट ए में और यहाँ स्टार्ट किया जाए। तो कॉलेज रोड प्रेमाइसिस है, अभी तक let out तो नहीं किया था, लेकिन अब सोच रहा है कि इससे इसको हम let out कर सकते, इससे लीज रेंट आ सकता, और लीज रेंट कितना आ सकता है? बोले एक लाख बीस हजार। It means college road में आप ही की प्रेमाइसिस है, आप शिफ्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आप शिफ्ट नहीं करते हो तो इसको let out कर सकते हो और हर साल का एक लाख बीस हजार की कमाई हो सकती है।
On similar term street A अगर आप यहाँ शिफ्ट करते हो यहाँ, तो सर उस कंडीशन में ये वाली प्रेमाइसिस तो आपकी खाली है ना यार। हाँ, तो बोले इससे कितना कमाते हैं, इसको let out कर देना। बोले हाँ हम इसको भी let out कर सकते हैं। अगर इसको let out करते हैं तो हम, हमको मिलेगा लीज रेंट दो लाख पचास। इसका मतलब ये हुआ कि सर आप यहाँ शिफ्ट हो जाइए। यस, अगर आप यहाँ शिफ्ट हो जाते हो तो ढाई लाख रुपए हर साल का कमाओगे, तो यहाँ का रेंट नहीं कमा पाएँगे ना, तो ठीक है नेट कितना कमाएँगे इंक्रीमेंटल वो तो कर ही सकते हैं ना। पर सर जो कॉलेज रोड है इसमें हमें आ, क्या करना पड़ेगा, रिलोकेट करना है, तो कुछ रिनोवेशन का खर्चा आएगा, और रिनोवेशन का जो खर्चा आ रहा है वो आ रहा है दस लाख। ठीक है, यहाँ तक यस, दस लाख रुपए का खर्चा। बैंक से आप लोन ले रहे हो कितने परसेंट से, बारह परसेंट। It means जो भी पैसा लगा रहे हो इन सब चीज में बैंक से लोन लिया जा रहा है, और बैंक से लोन कितना लिया जा रहा है, बारह परसेंट पर एनम के हिसाब से। लिखा पच्चीस percent of new sales would be from the old customers. यहां जो पच्चीस परसेंट जो न्यू सेल्स होगी एक्चुअल में ये ओल्ड कस्टमर से ही हो रहा है। ठीक, who represent पच्चीस percent of street A sales value. ठीक है, अदर इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। अगर आप कॉलेज रोड में काम करते हो, यहां रेस्टोरेंट चलाते हो तो ये दिया है रेवेन्यू। अगर आप स्ट्रीट ए में काम करते हो तो ये रेवेन्यू दिया, सेल्स दिया, वेरिएबल कॉस्ट दिया, कंट्रीब्यूशन दिया है, फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है, और डेप्रिसिएशन इसका दिया, इसका निकाल लेंगे। ठीक है, डेप्रिसिएशन को अलग से अलग ट्रीटमेंट कर लेंगे। डेप्रिसिएशन तीस हजार अभी नहीं, पहले इन दोनों के बीच का डिफरेंस निकालेंगे जिसका नाम रहेगा C F B T, tax नहीं है ना, C F B T. Depreciation पांच साल का है और लाइफ है पांच साल, ठीक है। टैक्स का रेट है थर्टी फाइव परसेंट, टैक्स जो ईयर एंड में पेड होगा। Cash flow from operation arise at the end of year, ठीक है, कोई सेल्वेज नहीं है। Both the site are meant for long term uses and there is no sale of premises, ठीक है। Weighted average cost of capital दस परसेंट है। बैंक लोन जो है वो चार इक्वल इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करना है, इक्वल इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करना है, ठीक है, ये बात लिखी हुई है। आगे और क्या लिखा हुआ है, ओहो कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो शुरू में ही लग जाएगा, मतलब जब कमेंसमेंट हो रहा है present value factor table use कर लेना, कैलकुलेशन नियरेस्ट रुपीज में करना, और cost revenue structure is different in both the location and the above table is applicable for all customer in a location. वैसे तो इसका यूज होता पर मैं नहीं करूंगा और कोई चेंज नहीं है वर्किंग कैपिटल में। वैसे इस क्वेश्चन को किया जाए तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, पर मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझाने की कोशिश, आराम से समझ। कॉलेज रोड में अगर आप रीलोकेट करते हो तो पहली बात की दस लाख रुपए लगेगा, कोई शक है क्या? कोई। फायदा क्या होगा? इंक्रीमेंटल, देखते हैं इंक्रीमेंट, ये कंट्रीब्यूशन है, हाँ बोलो, हाँ, ये फिक्स कॉस्ट है। तो सर सी एफ बी टी निकाल सकते हैं कि पाँच लाख माइनस एक लाख पचास, तो सर यहाँ से आ रहा है तीन लाख पचास, और सर दस लाख माइनस दो लाख चालीस, तो ये आ गया सात लाख साठ हजार। तो सर ये है सात लाख साठ हजार, ये है तीन लाख पचास हजार, तो बोलो एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो, माइनस तीन लाख पचास। तो सर ये जो एक्स्ट्रा है वो है चार लाख दस हजार। अगर मैं कॉलेज रोड में अपना रेस्टोरेंट चलाता हूं तो एक्स्ट्रा जो आएगा चार लाख दस हजार before tax and before depreciation, ठीक, वही उन्होंने निकाला। हालांकि कायदे से पच्चीस परसेंट पचहत्तर परसेंट अलग अलग करना चाहिए, पर अगर आप अलग नहीं भी करते हो तो सिंपल सी बात है चार लाख दस हजार ये आ गया चार लाख दस हजार। तो आफ्टर टैक्स कर लेते हैं चार लाख दस हजार का सिक्सटी फाइव परसेंट, तो हर साल दो लाख छियासठ हजार पाँच सौ आपका आएगा एक्स्ट्रा। इसके अलावा डेप्रिसिएशन पे भी बात करो, डेप्रिसिएशन दस लाख है, दस लाख कितने साल लाइफ है, पांच साल, तो हर साल का डेप्रिसिएशन है दो लाख पचास हजार। किस पे? अगर आप कॉलेज रोड पे काम करते हो। और अगर वहीं करते थे स्ट्रीट ए पे तो डेप्रिसिएशन कितना आ रहा था सर? डेप्रिसिएशन आ रहा था, नहीं ये तो कुछ है, ये वाली डेप्रिसिएशन, ये दो लाख और ये तीस हजार, तो एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन कितना, एक लाख सत्तर हजार। उस पर टैक्स सेविंग एक लाख सत्तर हजार इंटू तीस परसेंट, तो टैक्स सेविंग होगी fifty thirty five percent, sorry एक लाख सत्तर हजार इंटू थर्टी फाइव परसेंट, तो फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड का हर साल टैक्स सेविंग्स ऑन डेप्रिसिएशन। इसके अलावा क्या फायदा है, रेंट। अब आप रेंट पर दे पाओगे इसको ढाई लाख, और ये वाला हमारा जो है तो सर दो लाख पचास हजार माइनस एक लाख बीस हजार, तो एक्स्ट्रा रेंट मिल गए हमको एक लाख तीस हजार, आफ्टर टैक्स कर लेते हैं इंटू सिक्सटी फाइव परसेंट, तो एटी फोर फाइव हंड्रेड। ये फायदा है, ये फायदा है, ये फायदा है। तो टोटल मिलाकर हर साल हमको कितने का फायदा है, चार लाख दस हजार पाँच सौ।
Present value factor sir bank वाले को जो इंस्टॉलमेंट बेटे वो फैक्टर में आ जाता, क्योंकि यहाँ आप बैंक से लोन ले रहे हो तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको जो यूज करना पड़ेगा वो केडी यूज करना पड़ेगा, और केडी मतलब I one minus tax, तो rate of cost of capital 7.8% use करना पड़ेगा। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं समझा सकता कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया present value of cash inflow, minus किया 10 लाख तो एनपीवी पॉजिटिव आ गया। अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो हमें प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। That's it. ज्यादा दिमाग मत चलाना, 25% 75% को अलग-अलग करना चाहिए, क्यों करना चाहिए वो बहुत सारी बातें मैं नहीं करूंगा, मैंने एक सिंपल वे में आपको बताया। बाई चांस क्वेश्चन आता है तो आपके पास कुछ करने के लिए तो हो, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, अतुल वाला, लेकिन क्वेश्चन नंबर 12 मैं नहीं करवा रहा हूं। क्यों सर? कि सिमिलर क्वेश्चन और एक, और वो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। 12 और 13 एक जैसा है, तो मैं क्वेश्चन नंबर 12 नहीं करवा रहा हूं, मैं आपको करवाऊंगा क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13, एक क्वेश्चन नंबर 13 करेंगे, एक क्वेश्चन नंबर 14 करेंगे, फिर सोचेंगे क्या करना है। ठीक है, ठीक है, पढ़े, अच्छा क्वेश्चन है। लिखा है A limited is considering replacement of an existing machine. बोले कोई एग्जिस्टिंग मशीन है, ठीक है, उसको हम रिप्लेसमेंट करने का सोच रहे हैं, मतलब यार बंद करो नई मशीन खरीदो। ये क्वेश्चन अच्छा है, दो बार आया हुआ। सीए में भी ये क्वेश्चन है, लेकिन सीए में प्रेजेंटेशन अलग है। मेरा टारगेट क्या है? मेरा टारगेट ये है कि जो प्रेजेंटेशन दिया है वही मैं करवाऊं, इस पे ज्यादा दिमाग ना चला है। दिमाग चलाना है तो सीए में आ जाए, वहां कुछ अलग तरीके से किया गया है। प्लीज मैं अभी सिर्फ और सिर्फ सीएमए को फोकस कर रहा हूं और उसी के हिसाब से वो जो सॉल्यूशन दिया सजेस्टेड में वही डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूं, भले ही वो गलत ही क्यों ना हो। मुझे अभी यहां कोई सफाई नहीं देना है कि क्या गलत क्या सही। तो एग्जिस्टिंग मशीन है और उसको हम रिप्लेसमेंट करने का सोच रहे हैं, to spend money on overhauling it. A limited currently pay no taxes, बहुत अच्छी बात है, टैक्स नहीं पे। तो replacement cost, replacement machine cost कितना लगेगा? 50,000। It means जो नई मशीन खरीदोगे वो कितने की आ रही है? 50।
पचास। और हर साल क्या है, मेंटेनेंस का भी खर्चा कितना, पांच हजार पांच साल तक, at the end of every लिखा है। तो अगर नई मशीन खरीदते हो तो साहब पचास हजार रुपए का कॉस्ट और पांच हजार रुपए पर एनम का मेंटेनेंस का खर्चा, पांच हजार रुपए पर एनम। इसके अलावा मशीन बेचोगे लास्ट में पांच साल बाद, और कितने की मशीन बेचोगे, सेल्वेज दिया है कितना, दस हजार। दी एग्जिस्टिंग मशीन रिक्वायर, अगर आप रिप्लेस नहीं करते हो, आप एग्जिस्टिंग मशीन को ही चलाते हो, तो बोले जैसे जैसे चलाते जाओगे, मालूम है एग्जिस्टिंग मशीन आज बेचोगे तो बिक जाएगी बारह हजार की, पर आपको चलाना है ना तो मेंटेनेंस का खर्चा आएगा पांच हजार, फिर बेचोगे एक साल बाद तो बारह हजार पांच सौ की बिकेगी, और लंबा खींचोगे तो फिर मेंटेनेंस भी बढ़ेगा और बिकेगी सात हजार पांच सौ की, और तो भी आपका दिल नहीं, आप चार साल चला लो, पंद्रह हजार रुपए मेंटेनेंस देना और सैलरी जीरो रहेगा। आज ही बेच दो भाई, बीस हजार की बिक जाएगी। मैंने कहा रुको तो सही। हम कहते मान लो अगर हम न्यू मशीन खरीदते तो क्या होता, पचास हजार आज लगता, हाँ पांच हजार रुपया कितने साल तक लगता, पांच साल तक, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, और दस हजार लास्ट में मिल भी तो जाएगा। तो एक्चुअल में पहले ये डिसाइड कर लेते हैं कि अगर हम न्यू मशीन खरीदते तो टोटल हमारी जेब से कितना पैसा जा रहा है, उसका प्रेजेंट वैल्यू क्या है। पहले देख ले कि पहला किसकी बात कर रहे हैं हम, अगर हम न्यू मशीन, अगर हम न्यू मशीन खरीदते हैं, एक पचास हजार जाएगा, हाँ बोलो हाँ। दूसरा पांच हजार कितने साल तक जाएगा, पांच साल तक, फैक्टर ले लिया, जो भी रेट डिस्काउंटिंग रेट होगा तो ये आ गया उसका प्रेजेंट वैल्यू। ये किस चीज का खर्चा, मेंटेनेंस। और बेचने पे हमें दस हजार मिलेगा सेल्वेज, तो फोर नाइन सेवन टू। तो टोटल मिलाकर ये पैसा जाएगा, और कितने साल तक में जाएगा, टोटल मिलाकर पांच साल में जाएगा। तो इक्विवेलेंट निकाल सकते हो कि it means capital charge निकालो कि हर साल का कितना खर्चा है यार, टोटल मिलाकर पांच साल में मशीन का इतना खर्चा है, तो हर साल का खर्चा तो हमें फैक्टर से डिवाइड करना पड़ता है, तो हर साल का खर्चा आ रहा अठारह हजार चार सौ बत्तीस। It means पहले साल भी खर्च होगा अठारह हजार चार सौ बत्तीस, दूसरे साल भी खर्च होगा अठारह, एवरेज, एवरेज या इक्विवेलेंट निकाला मैंने, यहां तक ठीक है। अगर मैं मशीन रिप्लेस करता हूं, ठीक है सर। अब सुनो, अब काम की चीज, अब यहां से सीएमए इंस्टीट्यूट का जो प्रेजेंटेशन है उसके हिसाब से मैं समझाने की, अगर मैं मशीन रिप्लेस नहीं करता हूं अगर मैं रिप्लेस नहीं करता हूं, मैं सोच रहा हूं जो ओल्ड मशीन है चलो उसी को चलाता हूं, ओल्ड मशीन को ही चलाता हूं। अगर मैं ओल्ड मशीन को ही चलाता हूं तो सुनोगे ध्यान से, काम की चीज, तो सर ओल्ड मशीन को आज बेच देते तो बीस हजार की बिक जाती। हाँ बोलो हाँ। और सर मैं, मेरी बात सुनना, मैं क्या फॉलो करवाने की कोशिश करवा रहा हूँ, सीएमए इंस्टीट्यूट का प्रेजेंटेशन, सीएमए इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन। सर ओल्ड मशीन को अगर आप बेच देते आज, नई मशीन खरीद देते, अगर बेच देते तो कितने की बिक जाती, बीस हजार की, ठीक। और वो बीस हजार आप बैंक में जमा कर देते और बैंक में जमा कर देते तो आपको पंद्रह परसेंट तो मिलता मिलता। पर आप कह रहे हो कि नहीं आप एक साल तक रखते, तो सोचो अगर मैं एक साल चलाता हूं मशीन, तो देखा जाए तो मैं एक साल चलाता हूं तो मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो गई, कितनी गई मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, बीस हजार एक साल पूरा और उस पर इंटरेस्ट, तो मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट गई सर बीस हजार रुपए कॉस्ट और उस पे पंद्रह परसेंट मेरा इंटरेस्ट। देखा जाए बेच देता तो बीस हजार मिलता और बीस हजार मिलता और पंद्रह परसेंट की और कमाई होती, तो बीस हजार इंटू वन पॉइंट वन फाइव, तो टोटल मिलाकर सर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, मशीन नहीं बेचने का कॉस्ट। इसके अलावा मुझे मेंटेनेंस भी करवाना पड़ेगा फर्स्ट ईयर के एंड में, तो पांच हजार का वो खर्चा, माइनस मतलब एक्सपेंसेस है, माइनस माइनस। इसके अलावा सर मुझे पैसे मिल भी तो जाएगी, अभी नहीं बेचूंगा एक साल के एंड में, ठीक है ना, एक साल चलाता हूं, मेरी बात सुनो, एक साल चलाता हूं और फिर बेचूंगा तो बारह हजार पांच सौ, अगर मैं एक साल चलाता हूं, यही बात है। समझने की कोशिश करो, बिल्कुल शॉर्टकट से समझो। अगर मैं एक साल रखता हूं तो बीस हजार का जो बेच रहा था, जो पैसा मिल रहा था वो नहीं मिलेगा, और उस पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एक साल का ब्याज, तो टोटल मिलाकर मुझे उस मशीन की कॉस्ट, अगर मशीन रखने की कॉस्ट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पड़ी, साथ में मेंटेनेंस का पांच हजार पड़ा, नो डाउट कि मुझे बारह हजार पांच सौ मिल जाएगा फर्स्ट ईयर के एंड में, तो बेच ही दूंगा मैं इसमें, अगर मैं एक साल ही रखता हूं तो। तो तेईस हजार minus sorry twenty three, twenty three outflow निकाल रहा हूं ना यार मैं, ऐसा माइनस प्लस का साइन नहीं लगा रहा हूं मैं आपको, सीधी सी। तेईस हजार और पाँच हजार और माइनस कितना, बारह हजार पाँच सौ, मतलब ये पैसा जाएगा, ये पैसा जाएगा, ये पैसा आएगा। आउटफ्लो निकाल रहा हूँ, तेईस हजार प्लस पाँच हजार माइनस बारह, बारह हजार, तो सर उस कंडीशन में मुझे कॉस्ट पड़ रहा है पंद्रह हजार पाँच सौ, जबकि नई मशीन खरीदने का एक हर साल का कॉस्ट कितना है। अगर मैं नई मशीन खरीद तो कॉस्ट कितना पड़ रहा है सर? ये पड़ रहा है one eight four three two, अठारह हजार। जबकि मैं पुरानी मशीन को ही चलाता हूँ तो मुझे कॉस्ट कितना पड़ रहा पंद्रह हजार पाँच सौ। तो सर ओल्ड ही चलने दो पहले साल, तो पहले साल ओल्ड ही चलने दो, कोई दिक्कत नहीं, नहीं मत खरीदो, क्योंकि एनुअल तो ये तो ज्यादा पड़ रहा है ना। अब मैं कहता हूँ चलो एक साल चलाया, अब मैं सोच रहा हूँ चलो और एक साल चला कर देखते हैं। It means अब की बार मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ चलो दो साल चलाता। अगर मैं सेकेंड ईयर चलाता हूं तो ये जो बारह हजार पांच सौ रुपए की मैं मशीनरी बेच रहा था वो पैसा नहीं मिलेगा, और साल भर का इंटरेस्ट, तो बारह हजार पांच सौ प्लस कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट, तो उस हिसाब से मेरे मशीन की कॉस्ट होगी चौदह हजार तीन सौ पचहत्तर। हाँ बोलो, हाँ चौदह हजार तीन सौ पचहत्तर। साथ में मेंटेनेंस भी करवाना पड़ेगा, कितना, दस हजार माइनस सात हजार पाँच सौ, दो साल बाद तो बेच ही दूंगा। तो उस कंडीशन में मेरा खर्च कितना आ रहा है, चौदह हजार तीन सौ पचहत्तर प्लस दस हजार माइनस सात हजार, उस कंडीशन में आ रहा है one six eight seven five. और यहाँ कॉस्ट कितनी है, अठारह हजार चार सौ। तो सर सेकंड ईयर भी एक काम कीजिए ना, आप आप रखिए मशीन, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि नहीं खरीदोगे तो one eight four three two का खर्चा है और सेकंड ईयर में वन सिक्स, हमको तो इतना ही खर्च लग रहा है। मैं कहता हूँ चलो और एक साल सोच के देख लेते हैं, और एक साल अगर हम तीसरे साल भी रखे तो, अगर हम तीसरे साल भी रखे तो अब जो सात हजार पाँच सौ मिलने वाला था वो भी नहीं मिलेगा। तो सात हजार पाँच सौ प्लस पंद्रह परसेंट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तो सर उस कंडीशन में एट सिक्स टू फाइव पड़ा, और मेंटेनेंस का कितना पंद्रह हजार पड़ा, और कुछ मिलेगा भी नहीं। उस कंडीशन में दस पंद्रह हमको पड़ा cost two three six two five. तो सर अब ना रिप्लेस कर देना क्योंकि अठारह हजार से ज़्यादा कॉस्ट पड़ा, तो मुझे ये निकालना पड़ेगा। तरीका अलग अलग हो सकता है, CMA इंस्टीट्यूट कहना यही चाहता है और वो मैंने यहाँ करवाया हूँ। यहाँ देखो, यहाँ कितना पंद्रह हजार पाँच सौ, ये पंद्रह हजार पाँच सौ निकाला हूँ। यहाँ कितना one six eight seven five, यहाँ निकाला हूँ one six eight seven five, और यहाँ गया टू थ्री सिक्स टू फाइव, यहाँ निकाला हूँ टू थ्री सिक्स फाइव। आप ऐसे भी प्रेजेंट कर सकते हो इक्विवेलेंट करके, हालांकि ये तरीका गलत है, पर अब इन सब बातों को कोई महत्व नहीं रहेगा कि तरीका गलत है कि सही है कि क्या करना है। जो CMA इंस्टीट्यूट ने किया है वो मैं आपको करवाए जा रहा हूँ। थोड़े से कॉन्सेप्ट हिल जाएंगे, पर हिल जाने दो थोड़े से, ठीक। अगर सही सॉल्यूशन देखना है तो सीए का लेक्चर देखोगे।
अब रिप्लेसमेंट का एक ही क्वेश्चन बाकी, वो भी कर ही लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, यहाँ तो सीएमए इंस्टीट्यूट ने गलती ही की है, तो गलतियों का तो कोई सेंस ही नहीं है। तो यहाँ तो मैं पूरी तरह से सहमत नहीं हूँ कि यार सीएमए इंस्टीट्यूट सही है कि गलत है। यहाँ सीएमए इंस्टीट्यूट ने पूरी तरह से गलत क्वेश्चन बनाया है, तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, इसको मैं रटवा भी नहीं सकता। ठीक है, ठीक है सर, पहले इसको कर लेते फिर बाकी बातें करूँ आपके साथ। ये लास्ट क्वेश्चन है रिप्लेसमेंट का, और इसके बाद भाई, इसके बाद, इसके बाद आपका सही इंपॉर्टेंट एरिया स्टार्ट होता है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आए, रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। ये वाला प्लीज करना, भले ही रिप्लेसमेंट छोड़ देना पर ये वाला करेगा। ठीक है सर, तो लिख पढ़ते क्वेश्चन नंबर 14। लिखा electronics private limited is considering proposal to replace one of its machine. In this connection the following information is available. The existing machine was purchased, कब परचेज किया था? 3 साल पहले। ये जीरो, जीरो नहीं, ये है जीरो और ये है माइनस थ्री। यहाँ परचेस 3 साल पहले परचेस किया था। कितने में परचेस किया था सर? 3 साल पहले परचेस किया था 20 लाख रुपए, 20 लाख। It was depreciate 20% per annum on WDV basis. Depreciation 20% per annum WDV basis. तो यहाँ का बुक वैल्यू निकल सकता है कि यस 20 लाख माइनस 20% माइनस 20% माइनस 20, 20 लाख माइनस 20% माइनस परसेंट माइनस। तो सर यहाँ का वैल्यू आ गया 10 लाख चौबीस हजार, यहाँ का बुक वैल्यू। ठीक है, but its maintenance cost is expected to increase by 1 lakh per year from the end of sixth year. यहाँ है लाइफ थी यार उस समय 5, कितना साल हो चुका है? नहीं, 5 साल बचा हुआ है, मतलब यहाँ से अगर गिना जाए तो 5 साल बचा, 3 साल हो चुका है, यहाँ तक 3 साल हो गए, यहाँ 1 2 4 5। तो अब, अब इसको पढ़ो, 1 लाख रुपए हर साल का खर्चा सिक्स्थ ईयर, यहाँ तक 3 हो गए, 4 5 6, यहाँ से, यहाँ से भाई साहब वो बोल रहा कि 1 लाख रुपए आपका हर साल का खर्चा है अगर आप इसी मशीन को कंटिन्यू करते हो। और किसका, किस चीज का खर्चा? मेंटेनेंस का खर्चा है अगर आप ओल्ड मशीन ही कंटिन्यू करते हो।
Its present realisable value 12 lakh. अगर आप ओल्ड मशीन को बेचते हो यहाँ तो आपको 12 लाख रुपए मिल जाए। The company है सेवरल मशीन और रेट ऑफ डेप्रिसिएशन है 20%। The new machine cost 30 lakhs. अगर आप न्यू मशीन खरीदते हो तो आपको 30 लाख की पड़ेगी आज, और रेट ऑफ डेप्रिसिएशन वही लेना है। सेल आफ्टर फाइव, पाँच साल बाद बोलो ये मशीन कितने की बिकेगी, पाँच साल बाद ये मशीन 18 लाख की बिक जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, ठीक है। आगे क्या लिखा, with the new machine annual pre tax operating cost are expected to decrease by 2 lakh. क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला? अगर हम न्यू मशीन खरीदते हैं तो ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो हर साल डिक्रीज हो जाएगी 2 लाख से। तो सर ये तो हमारा फायदा है, यस, हर साल हमारा 2 लाख का फायदा है। इसके अलावा मशीन इंक्रीज करेगा प्रोडक्शन, जिससे 3 लाख रुपए का हमको फायदा और है, हर साल का फायदा है। टैक्स का रेट है 40%, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 10%। बताइए कि हम क्या करें, और बहुत कुछ बोला है वो बाद में समझेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, न्यू मशीन खरीदने से हमारा 30 लाख रुपए जाएगा आज, 12 लाख रुपए ओल्ड मशीन को बेच देंगे। कॉस्ट ऑफ न्यू मशीन है 3 लाख, 30 लाख, और सेल कर देंगे ओल्ड मशीन को 12 लाख का। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? फायदा क्या है सर? फायदा है टैक्स वैक्स का देख लेंगे। फायदा ये है 2 लाख रुपए आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस से हो रहा है हर साल का, 3 लाख रुपए आपका प्रोडक्शन बढ़ गया, उसकी वजह से रेवेन्यू भी होगा 3 लाख का, ये 5 लाख का तो फायदा है ही। और सुनो, और सुनो, ओल्ड मशीन को कंटिन्यू नहीं करेंगे तो उसकी वजह से ये जो मेंटेनेंस कॉस्ट पड़ रहा था वो भी नहीं पड़ेगा, तो ये भी तो हमारा एक एक लाख रुपए का फायदा है, ठीक है। अब देखो इन्होंने क्या गलती किया। सबसे पहले टाइम पास किया 10,24,000, तो वो 10,24,000 हमने ऐसे ही निकाल लिया था, ठीक है सर, वो कोई दिक्कत। अब इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन, आगे इस मशीन पे 10,24,000 पे डेप्रिसिएशन लगता, अब 30 लाख पे डेप्रिसिएशन लगेगा, तो जो एक्स्ट्रा डिफरेंस है 19 लाख, इस पे हर साल डेप्रिसिएशन लगेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमको आता है। It means incremental depreciation निकाल रहा हूं मैं, और इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन निकाल लिया, और डेप्रिसिएशन निकालना आता है, उसका प्रेजेंट वैल्यू भी निकाल लिया और उस पर टैक्स सेविंग भी निकाल लिया, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं। टैक्स सेविंग्स और डेप्रिसिएशन भी आप निकाल सकते। समस्या यहाँ से इन्होंने लिखा एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस थर्ड ईयर वो 1 लाख रुपए का मेंटेनेंस, भाई वो 1 लाख रुपए का मेंटेनेंस एक्सपेंसेस कौन सी मशीन्स पे था? ओल्ड। अगर आप न्यू खरीद रहे हो तो वो बच रहा है मेंटेनेंस एक्सपेंस, आप माइनस कैसे दिखा सकते? रेवेन्यू दिखाया, ठीक है। अब भाई साहब यहां उन्होंने वो जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बच रहा था ना हर साल 2 लाख, वो कंसीडर ही नहीं किया।
और फिर बिना उसके उन्होंने आफ्टर टैक्स कर दिया, बस। It means एक तो ये एक लाख मुझे गलत समझ में आ रहा है और वो जो दो लाख का फायदा हो रहा वो भी छोड़ दिया। इसके अलावा सर और कुछ है, बस आज तीस लाख की मशीन खरीदेंगे, बारह लाख की पुरानी मशीन बेच देंगे, तो नेट मेरा कैश आउटफ्लो आ गया अठारह लाख, और ये पैसा तो मिलेगा ही हर साल अठारह लाख। ये क्या है, रिसेल, जो न्यू मशीन है उसको पांचवें साल में बेचो, फिर कोई दिक्कत नहीं, फिर तो क्वेश्चन आपसे यूं बन जाएगा। बस मैं यहां से खुश नहीं हूँ, ठीक है। तो अब सुनो मेरी बात सुनो, अब ध्यान से। रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन करवाना जरूरी था, पर आते कम है ये CMA Final में, पर यार आ गया ना तो आपका दस नंबर बारह नंबर खराब ना हो, बस इसलिए मैंने आपको क्लासेस सर आप जो काम की चीज़ है वो वो मैं आज नहीं करवाऊंगा, पर सुनो ऐसा नहीं है कि कल वीडियो नहीं आएगा। सर आप बोलते हो कि कल आएगा, पर कल पक्का आएगा। मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं था पहले वीडियो के बाद, इसलिए मैं अपलोड नहीं कर पाया, पर कल एक वीडियो फिर से आएगा, part number third. Part number third CMA Final के बच्चों के लिए सबसे, ये पार्ट नंबर टू रिप्लेसमेंट भले ही छोड़ दो, वैसे तो वीडियो देख लिया होगा, भले ही छोड़ दो, दिक्कत नहीं। पार्ट नंबर थ्री देखना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चंस वहां से आते हैं। और कल इसी टाइम पे वीडियो अपलोड होगा, मतलब मुझे दिन भर का टाइम लगेगा रिकॉर्डिंग का, भले एक डेढ़ घंटे की रिकॉर्डिंग हो पर चलेगा। अब पार्ट नंबर थ्री में हम क्या पढ़ने वाले, उसमें पढ़ेंगे हम risk and uncertainty in capital budgeting, जो एक्चुअल में CMA Final का। यहां तक तो आप CMA इंटर में भी पढ़े हुए हैं, अब CMA Final स्टार्ट। उसमें क्या पढ़ेंगे सर, उसमें पढ़ेंगे पहला प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच, फिर रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट, फिर सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, उसके बाद डिसीजन ट्री, हिलर मॉडल। एक एक क्वेश्चन है और इतना इजी है कि ये सब क्वेश्चन पढ़ने में टाइम ज्यादा लग गया, उसमें क्वेश्चन पढ़ना ही नहीं है। डिसीजन ट्री रहेगा, हिलर मॉडल, सेंसिटिविटी एनालिसिस रहेगा, इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग रहेगा, बस, और कैपिटल राशनिंग रहेगा। दैट्स पूरा कैपिटल बजटिंग खत्म हो जाएगा। सर अप्रोक्स कितने घंटे की क्लासेस रहेगी कल? कल कम से कम दो घंटे की क्लास, और वो कल लास्ट पार्ट रहेगा, उसके बाद मैं नहीं जाने दूंगा कैपिटल। तो कल तो अपलोड होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो आज के लिए धन्यवाद। आ, थोड़ा सा वीडियो लंबा गया क्योंकि रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन पढ़ने में टाइम लगता है। पहले मेरा मन किया था कि छुड़वा देता हूँ, मैं बोलता हूँ इंपॉर्टेंट नहीं है छोड़ दे इसको, पर फिर यार रिवीजन में कुछ छोड़ा कुछ रह गया, उसके अपेक्षा पूरा ही रिवीजन कर लो ना, टेंशन खत्म। तो आज की क्लास भले ही आप झेल पाओ या नहीं झेल पाओ, या फिर आप देखो ना देखो, पर प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है कि कल की क्लास पक्का देखना, क्योंकि जो कल की क्लास है वहीं से आपको क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। Thank you so much, कल मिलते हैं।